194 BA का मतलब बड़े एडिक्ट लोग, इसको ऐसे याद रखेंगे, 194 BA means बड़े एडिक्ट लोग, बड़े एडिक्ट लोग करके जो लोग है, बड़े एडिक्ट, एडिक्ट हो जाते है न, और वो एडिक्ट किस से होते है, ऑनलाइन गेम से, एश्वरा इधर देखो पेटा, छोड़ दो आप, इधर धियान दीजिए, कुछ लोग ऐसे होते है, जो बड़े एडिक्ट हो जाते है, तो आप ये समझेए, ये बड़े एडिक्ट लोग, और ये यहाँ पे ओनलाइन गेम से, अगर उनको कुछ विनिंग होती है, तो विनिंग्स होता है किस से, ओनलाइन गेम से, तो ओनलाइन गेम्स की विनिंग है, उस पे TDS 194 BA में आएगा, अब एक चीज़ समझना, ओनलाइन गेमिंग की जो विनिंग है, उस पे TDS 194 BA में आएगा, लेकिन वो इंकम टैक्सिबल कौन सी सेक्शन में होगी, तो आपको मैं बताओ, अगर आपको याद रहे, तो हमने कॉम्पाक्ट में जो वॉल्यूम वन पढ़ा था, उसमें हमने पढ़ा था, एक सेक्शन का जिकर किया था, और उस सेक्शन का नमबर था, सेक्शन नमबर 115 BBJ करके, और 115 BBJ मैंने बताए था, और 115 BBJ ये बोलती है, कि अगर आपकी कोई ओनलाइन गेम से विनिंग होती ह ओनलाइन गेम जो है और ओनलाइन गेम से जो विनिंग होता है तो अगर आपको याद रहेगा तो वहाँ पे एक फॉर्मूला मैंने लिखवाया था कि वह ओनलाइन विनिंग का आमाउंट टैक्सिबल कैसे होगा तो taxable कैसे होगा आप एक काम करिए A प्लस D कर दीजिए और उसके बाद उसमेंसे आप less कर दीजिए B प्लस C है वो आप उसमेंसे less कर दीजिए मेंस आप A और D को plus कर दीजिए और इसकी जो total आती है उसमेंसे आप जो B और C होता है वो B, C की total को आप add कर के और आप less कर दीजिए, जो भी पचेगी, that is call your net winning, और उस net winning पे आपको 30% की rate से text भढ़ना पड़ता है, under section 115 BBJ में, तो देखिए, मैंने क्या बोला, समझने ही कोशिश करना, मैंने एक section बताई थी, 115 BBJ करके, और BBJ है, वो online games की बात करता है, वहाँ पे मैंने आपको पता रहेगा, dream 11 का example दिया था, कि आपका dream 11 में application पे आपने एक account बनाया, तो उससे net winning जो होगी, वो net winning आपकी 30% की rate से taxable होगी, अब यहाँ पे net winning कैसे calculate करते हैं, तो वहाँ पे एक formula लिखवाया था, और वो formula था, A plus D कीजिए, और उसमें से आप B plus C कर दीजिए, उसमें से less कर दीजिए, जो भी बचेगा, that is call your net winning, और इस net winning पे आपको 30% की rate से tax है, वो pay करना पड़ेगा, यह आपका volume जो था, volume number 1, उसका जो पहला topic था, tax rate वाला, उसी के last page पे आपको मैंने वहाँ पे एक example लिखवाया था, dream 11 करके, अब आप बोलोगे, यह A क्या होता है, B क्या होता है, C क्या होता है, D क्या होता है, वो मैं बता हूँ, तो A का मतलब होता है, कि इस साल में आपने अपने account से कितना withdraw किया, account का मतलब, यहाँ पे जो dream 11 पे account है, या जो online game application है, उस application पे जो आपका account है, उस account से आपने कितना withdraw किया, that withdrawal is call your A, उसके बाद B का मतलब होता है, कि आपका closing balance कितना है, आपका जो closing balance है, वो closing balance कितना है, उसके बाद B का मतलब यह होता है, और C का मतलब होता है कि आपका उसमें ओपनिंग बैलेंस कितना है उस अकाउन्ट में अब एक बात बताओ इस अकाउट को बार-बार हम यूजर अकाउट बोलेंगे जिस पे आप अपना एक अकाउट बनाते हो तो जब मैं account की बात करूँ, तो account का मतलब होता है, इस application पर जो आपका account बनता है, जैसे Paytm wallet होता है, गूगल पर जैसा कोई wallet होता है, तो wallet जैसा ही यहाँ पर एक account बन जाता है, that is call your user account, तो जैसे मैं बात कर रहा था, मैंने यहाँ पर try किया इस पे एक बार login करने का, बट login ह हो नहीं रहा है, मैं सोच रहा था, इस पर account बना दू, और account बना के मैं आपको बताओं कि इसमें कैसे जो है, वो आपका पैसा है, वो आपका withdraw होता है, एक probo करके application और था, तो probo पर चेक कर लेते एक बार हो सकता है, या नी, probo, probo app, बट यह आपका, trade online, पर गए, इसमें application ही है, आइधिंग, एक सेगंडा, जैसे यह मेरा एक user account है, 3-1-1-2-4-7, 3-1-1-2-4-7, हाँ, चलो, तो यह एक online gaming application है, ठीक है, इधर देखिए सब लोग, यह online एक gaming application है, जिसका नाम है प्रोबो करके, ठीक है, प्रोबो, एक online gaming application है, जिसमें आप पैसा लगा सकते हो, जैसे आप England-Bangladesh का जो match है, उसमें आप लगा सकते हो, पाकिस्तान-श्रिलंका का match है, उसमें आप लगा सकते हो, आपको इसमें prediction करनी पड़ती है, तो यह prediction based जो game है, that is called your online game, तो जैसे पाकिस्तान-श्रिलंका का आज match है, उसमें यह पूछा जाता है, जैसे Pakistan to win the match versus स्रिलंका, क्या पाकिस्तान यह match जीतेगा, श्रिलंका के खिलाप करके, आप अगर yes बोलते हो, तो उसमें आपको 6.6 रुपीज है, वो आपको लगाना पड़ेगा, और अगर आपकी जो bet है, वो सही हो गई, तो I think आपको 3.4 रुपेज मिलेगा, ऐसा कुछ होता है, इनका system करके, वो system exactly कैसे काम करता है, कितना जीते, कितना नहीं जीते, वो मुझे idea नहीं, बट मैंने इस बार पहले इस पर account बनाया था, तो एक बात समझेए, यह मेरा account का balance बता रहा है, that is 97.2 है, यह मेरा account का balance बता रहा है, अब इसमें यह बताता है, कि मैंने deposit करना है मुझे कु withdraw करके, और यहाँ पे KYC number होता है, आपको नाम डालना पड़ता है, pen number डालता पड़ता है, date of birth डालना पड़ता है, उसके बाद आप यह पैसा withdraw कर सकते हो, तो आप समझ रहे हो, एक तो होता है deposit, deposit में मानलो मेरा ICICI bank पर account है, उससे में पैसा इस user account में डालूँगा, that is called deposit, आप एक पात समझना, withdraw का मतलब क्या होता है, कि अगर मानलो मेरी winning बहुत जादा होगी, मुझे पैसे को withdraw करना है, तो मैं पैसे को withdraw कर दूँगा, और यहाँ पे कुछ promotional balance और मिलता है, promotional balance कभी कभी मिलता है आपको आदत लगवाने के लिए, ठीक है, आदत लगवाने के 100 रुपया दे देते हैं, लो 100 रुपया, इससे खेलो करके ठीक है, खुश हो जाओ, इससे खेलो तुम, तो वैसा भी होता है, तो उसमें promotional balance भी आता है, अब इसमें transaction history की अगर मैं बात करूँ, तो यह जब मानलो, इसमें सबसे पहले हमने जो डाला था पैसा, तो यहाँ प विड्रॉ किया, answer is no, और आज की date में आप balance देखते हो, तो कितना balance पढ़ा है, 97.2, तो यहाँ पे 900 रुपय का सत्यानास हो गया, 900 रुपय है, 900 रुपय है, उतना हमने 60 लगा दिया, और हम हार गए, तो अब question यहाँ पे यहाँ आता है, कि सर मानलो, ऐसी application पे हम अगर online betting कर आज का 97.2 balance है, तो जब 97.2 balance है, तो भाई साब आप अगर transaction history देखोगे हमारी, कि कितने debit हुए और कितने credit हुए, तो यहाँ पे recharge किया था पहली बार, 1000 का, उसके बाद कुछ withdraw, withdraw करनी पाए, और ultimately 90% loss पे है, और इंडिया में ऐसा ही है, इंडिया में जो है, वो मैं बता इंडिया में 95% लोग इन एप्लिकेशन पे पैसा गवाते है, 95% लोग है, वो इन एप्लिकेशन पे पैसा गवाते है, तो यहाँ पे इस बार से निर्मला सीतारमन जी ने बोला, कि चलिए 900% का loss हो गया, और 90% होगा ना, 1000 का 90% होगा ना, कैसी बात कर रहा है, एक हजार का 90% होगा ना, 90% loss होगा, 900% कैसे होगा, तो 90% है, वो आपका loss होगा, 97.2 रुपेश बचा है, तो इसको अपन लगा लेते हैं, किसी पे अगर माल लो 97.2 रुपेश बचा है, तो इसको भी आज अपन बैटिंग कर देते हैं, और चलो किस पे लगाते हैं, तुम बता होगे, उस पे हम लगा लेंगे, तो इस पैसे को हमने फोर एन एग्जामपल लगाया, यहां पे, ओ भाई साभी अप्लिकेशन का चली नहीं रहा है, तो मालो, यह इंग्लेंड बंगलादेश का एक मैच है, और पाकिस्तान श्रिलंका का मैच है, तो हमने लगाया, फो 8.2 रुपेश मैंने लगा लिया, लो, लो, 8.2 रुपेश कैसे लगाते हैं, आता ही नहीं, यहां, बट इसमें है न, अगर 82 लगाएंगे, तो आपको 100 मिलेगा, ऐसा कुछ है, चलो, स्वाइप पूर यस कर देते हैं, बिड सब्मिट हो गई करके, ठीका, 8 रुपेश हमने अब 15 रुपे बचे, इंडिया-पाकिस्तान मैच जो है, उस पे कुछ लगाना सकते है, तो कुल मिला के मैं आपको यह बोल रहा होगे, यह प्रोबो वगरा, यह ओनलाइन गेमिंग अप्लिकेशन से, तो क्वेशन यह आता है, कि सरे एक बात बताईए, इसकी विनिंग कैस से taxable होगी, कितनी taxable होगी, तो पहले तो मैं taxability की बात करता हूँ, तो lawmakers बोलते है, taxable आपकी 30% की rate से होगी, online winning जो है, वो 30% की rate से net winning taxable होगी, बट net winning आप कैसे निकालोगे, तो net winning निकालने के लिए आप एक काम करो, इस साल में आपने कितना withdraw किया, इस साल में आपने कितन withdraw किया वो लीजिए, और उसमें आपका closing balance कितना है 31st March को, उसको add कर दीजिए, और इसमें से less कर दीजिए, आपने कितना deposit किया था, और कितना आपका opening balance था, वो आप less कर दीजिए, जो बचेगा, वो आपका net winning आएगा, और net winning पे आपको 30% की rate से tax बढ़ना है, जो भी net winning है, वो net winning पे आपको 30% है, वो 30% की rate से आपको tax है, वो tax बढ़ना पड़ेगा, तो चलिए अपने काम करते हैं, और सीधा अपने एक example पे चलते है, कि यह winning taxable कैसे होता है, net winning निकालते कैसे है, तो सबसे पहले आप point number 2 पे आजाईए, जो page number 9 पे दे रखा है, net winning आपका income कैसे calculate ह होगा, तो देखो, यहाँ पे, computation of net winning for the purpose of section 115 BBJ, यह same example, ऐसा ही example मैंने वहाँ पे लिखवाया था, in the, like वो last वाला जो topic पड़ा था, उसमें गर के, देखो, आपको क्या करना है, net winning कैसे calculate करना है, पहले आप A plus D कर दीजिए, minus B plus C करिए, A plus D minus B plus C करिए, तो A का मतलब होता है amount withdraw from the user account during the previous year, आपने withdraw कितना किया, तो जैसे मेरा probo का account है, मैंने तो कुछ withdraw किया, नहीं तो withdraw कितना किया, वो amount लीजिए, उसके बाद closing balance of user account at the end of the financial year, आपका closing balance कितना है, उसको आप add कर दीजिए, तो A plus D करिए, और B plus C minus कर दीजिए, B का मतलब होता है, aggregate amount of non-taxable deposit, non-taxable deposit क मतलब होता है, ऐसा पैसा आपने deposit किया, जिस पे आपने पहले tax भर रखा है, एक बाद बताईए, aggregate amount of non-taxable deposit का मतलब होता है, ऐसा पैसा आप इस user account में डाल रहे हो, जिस पे आपने पहले tax भरा है, जैसे example के लिए, मैं जितनी भी मेरी income होती है, ICICI bank में आप गराती है, त तो वो वाला पैसा अगर मैंने deposit किया, तो वो ही less होगा, जैसे इस example में मैं लेता हूँ, इदर देखिए, यह प्रोबो जो है, इस पे मैं गया, और मैंने यहाँ पे मानलो पैसा add money किया, तो जैसे ही मैं यहाँ पे add money बोलता हूँ, यह बोलता आपको कितना add करना है, मैंने कितना मिलेगा, 195 मिलेगा, तो 195 है वो मेरा deposit माना जाएगा, मैं जैसे ही यहाँ पे recharge बे जाता हूँ, यह पूछता है, कि भाईया आपको application डाउलोड करनी है, उसके बाद आपको recharge करना है, तो कुल मिला कि इसमें जो पैसा मैं deposit कर रहा हूँ, वो मेरे ICICI bank से कर रहा हूँ, वो मैं क्या कर रहा हूँ, मैं बाकी सब चीजों से deposit कर रहा हूँ, तो मुझे यह देखना है कि इसमें मेरा deposit कितना हुआ, तो deposit जो होगा, वो deposit मेरा कितना होगा, मैं 250 ट्राई किया deposit करने का, बर deposit जो है, वो net of GST होगा, GST हड़ जाएगा, उसके बाद में मेरा deposit कितना तो वो यहाँ पे लिया जाए गा कर गे, तो deposit non-taxable deposit, non-taxable deposit का मतलब यह होता है, कि भाईया उस पैसे पे मैंने पहले tax भर रखा है ना, तो अब मैं deposit करते time, यह थोड़ी कोई taxable वाला amount मैं रहे, उस पे तो tax भर रखा है, तो वो आपका deposit वाला amount है, वो आपका यहाँ पे less हो जाएगा, तो देखिए क्या दे रखा है, तो aggregate amount of non-taxable deposit made in the user account by the associate during the previous year, आप इसको ऐसा याद रखिए, जितना आप पैसा deposit करते हैं user account में, और opening balance of user account at the beginning of the previous year, आपका opening balance कितना था, वो भी आपका less हो जाएगा, तो बड़ा simple है ना, एक बात बताओ, इस साल में कितना प account में deposit किया, और कितना आपका opening balance था, उसको add कर दीजिए, और इस पहले A और D minus B plus C कर दीजिए, आपको मिल जाएगा, यहाँ पे net winning और उस पे आपका tax है, वो लगेगा 30% की rate से, चलिए, आगे देखिए यहाँ पे क्या दे रखा है, एक example के थू मैंने आपको समझाया हुआ है, एक बंदा है, जिसका नाम है ताराराम देवासी, तो इसी को लेके मैंने एक example बना है, example बोलता है, ताराराम देवासी is an online fantasy game addict करके, यह game addict है, इसका बड़े लोग जो addict हो जाते है, उसको यह online gaming से आप connect करोगे BA, that is बड़े लोग addict हो जाते है, वो वाले, he is having the user account with the my11 circle application पर उसका user account है, opening balance as on 1 for 2023, इसका opening balance 60,000 था, उस opening balance जो था 1st April 2023 गो उस application में 60,000 था, amount deposited in previous year 23,24 in the user account, उसने उसमें जो पैसा डाला इस साल में, इस अपने bank account वगरा से पैसा डाल का, यहाँ पे जो invest किया, वो कितना हुआ, 150 हुआ, तो मैं बताँ, opening balance आपका 60 है, उसने ड डाला, वो 150 डाला, तो कुल मिला के आपका 2,10,000 है, वो उसमें balance डाला, आपने opening इतना था, इस साल इतना deposit किया, amount withdraw during previous year 23,24, आपने withdraw कितना किया, तो आपने withdraw किया, 3,37,000 आपने उस user account से withdraw कर लिया, आपकी winning हुई होगी वो, and उसका जो closing balance है, वो 72,000 है, तो आप एक काम पहले आपने जो withdraw किया, वो कितना किया, और आपका closing balance कितना है, वो आप दोनों को add कर दीजिए, तो यहाँ पे एक बात समझना, 3,37,000 प्लस आपका 72,000, तो आपका 4,9,000 हुआ, minus कर दीजिए, आपका opening balance और आपने deposit कितना किया था, तो इस में से 1,50,000 minus करिए, minus कर वो 1,99,000 आता है, और इस 1,99,000 पे आपका 30% की rate से tax लग जाएगा, ऐसा मैंने आपको पहले भी बताया था, कहां पे बताया था, जो dream 11 का example लेके मैंने आपको बताया था, यह इतनी winning है, 1,99,000 यह आपके ताराराम देवासी के लिए taxable हो जाएगी, चलिए, अब एक और question ह आता है, किसर अब TDS कैसे कटेगा, क्योंकि हमने चालू तो किया है TDS का section, तो TDS कैसे कटेगा, और TDS कब काटना है, तो सबसे पहली चीज़ 194 BA की बात करते है, यहाँ पे nature of payment क्या है, आप थोड़ी दिर के लिए अपने doubt है, उसको बंद कर दीजिए, प्लीज, आप doubts को बंद कर दीजिए, मैंने मेरा laptop बंद कर दिया, मैंने मेरा laptop बंद कर दिया, जिस पर आपके मैं doubts देखता हूँ, वो बंद कर दिया, अब इदर देखो, TDS कैसे आएगा, तो सबसे पहले section 194 BA क्या बोलता है, 194 BA है winning from online games की बात करता है, pair कौन होगा, any person, pay कौन होगा, any person, औ जातो आप उस account से पैसा withdraw करते हो तब, and withdraw अगर नहीं करते हो, तो उस particular case में जो last date पे 31st March पे TDS काटा जाएगा, तो देखो, मैंने क्या बोला, TDS कब काटना है, कौन से time पे काटना है TDS, तो वो लोग TDS काटेंगे, जैसे ही आप account से पैसा withdraw करते हो, जैसे ही आप account से पैसा withdraw करते हो, withdraw करते time TDS काटेंगे, and उसके साथ साथ में आपका last में balance कितना बचा, उस time पे TDS काटेंगे, अब वो कैसे calculate करेंगे, क्या calculate करेंगे, वो मैं आपको examples के तरू, एक एक example के तरू, मैं आपको सब चीजे हैं, वो मैं सिखा दूँगा, तो देखिए, ये लोग TDS कैस user account, as well as at the end of the financial year, 31st March को भी TDS काटेंगे, अब आप बोलोगे, ये कैसे कैसे TDS काटेंगे, मैं आपको एक एक चीज अराम से समझा दूँगा, आप बिल्कुल tension मत लीजिए, मैंने बहुत प्यारे प्यारे example ले रखे है, और handmade example आपको easily समझ जाएगा, सबसे पहला, अगर आ कैसे TDS काटेंगा, तो देखो, law makers बोलते हैं, आप एक काम करिये, सबसे पहले आप लीजिए A, minus कर दीजिए B and C, means A मैंसे B, C को प्लस करके आप minus कर दीजिए, अब आप बोलोगे A का मतलब क्या, A का मतलब बढ़ा simple है कि पहली बार जब आप withdraw कर रहे हो, तो आप कितना पै इस साल में, और C का मतलब होगा, opening balance कितना था, तो आप एक काम करो, जब पैसा withdraw कर रहे हो, पहली बार withdraw कर रहे हो, आप अपने user account से पहली बार withdraw कर रहे हो, इस साल में, तो जब पहली बार withdraw कर रहे हो, तो कितना amount आप withdraw कर रहे हो, और उसमें से less कर दो, उस user account का opening balance कितना था, और इस साल में आपने deposit कितना किया था, उसकी total को आप less कर दो, जो बचेगा उस पे आप 30% से TDS काट हो, और अगर जो बचेगा वो amount अगर negative आ रहा है, तो obviously उस पे TDS काटने की जरुवत नहीं है, तो अगर आप पहली बार withdraw करते हो, तो क्या होगा, तो देखिए, amount withdraw from the user account, user account स कितना था, मैं example से समझाऊंगा, आपको easily समझ में आएगा, आप आज आईए सब लोग इस example पे, all people, please pay attention, मैंने एक example बनाया है, handmade example बनाया है, तो देखिए, from the following information, जैसे वो ताराराम वाला example है, उसी example को मैंने continue किया, यहां तो मैंने यह सिखाया था, कि ताराराम की net winning कितनी आएगी, 199 और वो taxable 30% से होगी, लेकिन इसका TDS कैसे घटेगा, तो TDS कैसे घटेगा, उसके लिए मैंने यहां पे इस example को बड़ा elaborate किया, और एक-एक date wise मैंने चीजों को यहां पे बताया है, तो देखिए, सबसे पहला, from the following information, calculate the TDS requirement to be deducted by my 11th circle from the winning of Mr. ताराराम देवासी, opening balance of the my 11th circle account is 60,000 था, और closing balance है, वो 72,000 है, तो इस account का opening balance है, वो 60,000 था, और closing balance है, वो user account का last में जाके 72,000 है, चलिए, अब सबसे पहले हम देखते हैं, कि पहली date आ रही है, 14th April 2023 को उसने transfer from the bank account, means bank account से उसने deposit किया यहां पे, तो bank account से user account में deposit किया कितना 50,000, और एक withdraw हुआ, 30 April 2023 को transfer from the bank account, sorry, transfer to the bank account, means आपने user account से पहली बार withdraw किया 80,000, अब एक बात बताओ, जब पहली बार withdraw किया, तो क्या TDS आएगा या नहीं आएगा, तो इस example में मुझे बताओ, पहली बार आपने withdraw कितना किया, 80,000 किया, तो जब आप withdraw कर रहे हैं, वो 80,000 कर रहे हैं, तो आप एक काम करिए, जब withdraw कर रहे हैं, 80,000, उसमें से minus करिए, कि अभी तक आपने deposit कितना किया, और आपका opening balance कितना था, उन दोनों चीजों को minus कर दीजिए, उसके बाद अगर कोई positive amount आता है, तो उस पे आप TDS काट लीजिए 30%, तो यह क्या करेगा, यह जो आपका क्या बोलते है, अप्लिकेशन वाले है, यह आपका TDS काटेंगे, तो देखो, आप पहली बार withdraw कर रहे हैं, और पहली बार first time withdraw हुआ, 30 अप्रेल 2023 को, और पहली बार withdraw आपका 80,000 हुआ, तो 80,000 minus, आप करिए, आपने deposit कितना किया था, अभी त यह नहीं कटेगा, बड़ा सिंपल है, देखो बिटा, बड़ा सिंपल है, कि यह मानलो, मैं application की बात कर रहा हूं, मेरा जो प्रोबो करके, यह application है, अब एक बात समझना, यह जो application की, जो मैं बार-बार बात कर रहा हूं, कि यहाँ पर प्रोबो करके, एक trading platform है, एक application है, online gaming application ह तो इसमें बड़ा सिंपल है, कि इस साल में, previous से 23, 24 में, मैं पहली बार withdraw कितना कर रहा हूं, तो जो पहली बार withdraw amount किया, वो लीजिए, अब withdraw करने से पहले आपने deposit कितना किया था, वो less कर दीजिए, opening balance को less कर दीजिए, जो बचता है, उस पे आप TDS काट लीजिए, उस पे मैंने बताओ, जब आप पहला withdraw कर रहे हो, कब कर रहे हो, 30th April 2023 को, तो इस date को जब आप पहला withdraw कर रहे हो, तो पहला withdraw आपने 80,000 का किया, उस में से आपने, अब एक काम करिये less कर दीजिए, B plus CB का मतलब आपने deposit कितना किया था, और minus आपका opening balance कितना था, तो यहाँ पे amount आप subsequent withdrawal और करते हो, जैसे पहली बार आपने उस application से पैसा निकाला, आप दूसरी बार पैसा निकाल रहे हो, subsequently आप पैसा निकाल रहे हो, तो क्या करना है, तो बड़ा simple है, कि आप एक काम करो, जब आप subsequently पैसा निकाल रहे हो, तो आपने पैसा निकाला कितना withdrawal वाला amount ले लो पहल दिया, वो aggregate withdrawal amount लेलो, उसमें से minus कर दो, कि आपने aggregate अभी तक deposit कितना किया था, तो aggregate deposit कितना किया था, वो minus कर दो, और opening balance कितना था, वो आप minus कर दो, जो बचेगा, उस पे उस application वाले को TDS काटना पड़ेगा, तो देखो, अगर पहली बार withdraw करते हो, तो तो क्या होगा, withdraw का amount कित में aggregate withdraw कितना हुआ, minus कर दीजिए, कि भाईया, आपका aggregate deposit कितना हुआ, अब तक, और आपका opening balance कितना था, वो minus कर दीजिए, इन दोनों चीजों को, और अगर पहले withdrawal पे कुछ taxable हुआ था, तो उसको भी minus कर दीजिए, जो बचेगा, उस पे TDS काटना पड़ेगा, तो चलिए मैं example लेता हूँ, इस example से समझेगे, बट देखिए, यहाँ पे क्या दे रखा है, अगर आप subsequent withdrawal करते हो, तो सबसे पहले, aggregate amount withdrawal from the user account, till the date of subsequent withdrawal, minus कर दीजिए, aggregate amount of non-taxable deposit, आपने उस account में deposit कितना किया था, आपके किसी bank account से बगरा, पैसा लागा, deposit कितना किया था, जो कि non-taxable deposit है, मतलब deposit करते टाइम आपको कोई tax नहीं लग रहा, made till the time of subsequent withdrawal, opening balance आप less कर दीजिए, और और less करेंगे, net winning on which TDS पहले already deduct हो चुका है, तो उसको आप less कर दीजिए, चलिए इस example से ही, इस example को आप निहारो, example पे ध्यान दो, तो आपको clearly understanding बैटेगी, देखो, सबसे पहला, opening balance और my 11 circle account, आपका 60,000 opening balance है, आपने पहला withdraw जब किया 80,000, तो आपको कोई TDS नहीं आया, TDS क्यों नहीं आया, क्योंकि 80,000, minus 50,000, minus 60,000, तो आपका negative आ रहा था, तो negative पे TDS नहीं आया, उसके बाद, आपने एक और deposit किया, in the month of the, month of the, transfer from bank account, in the month of the May, आपने एक और deposit किया 70,000, ध्यान देना बहुत ज़्यादा जरूरी है आपके लिए, एक बात बताओ, ये आप अपने bank account से पैसा transfer कर रहे हो, ये भी आप अपने bank account से पैसा transfer कर रहे हो, तो ये दो deposit है, इसके बाद आपने एक और पैसा आया, इस account में, बट वो bonus आया, bonus from my 11 circle वालोंने आपको bonus दे दि तो जब आप बहुत अच्छे player थे, तो उस company ने आपको bonus दे दिया, ये मेरे को बात बताओ, ये तुमारे taxable deposit में जाएगा, ये taxable deposit है, क्योंकि इस पे तो tax लगना चाहिए, भाई, इस पे तो tax लगना चाहिए ना, एक बात बताओ, आपने अगर अपने ICICI bank से जो पैसा थे, मेरा जो ICICI bank account है, उससे मैं पैसा लेकर आता हूँ, तो उस income पे तो already tax भरा हुआ है, मैं पढ़ाता हूँ आपको, तो पढ़ाने से जो मेरी income होती है, उस पे मैं already tax भर देता हूँ, अब उसी पैसे को मैं अगर मानलो, उस application में डालता हूँ, तो वो जाएगा non-taxable deposit म है, लेकिन अगर आपको bonus दे दिया, यहाँ पे bonus दिया उस application है, bonus from my 11th circle, तो एक बात बताओ, जब इन्होंने bonus दिया है, तो ये तुमारे taxable deposit में जाएगा, इस पे तो tax लगना चाहिए, तो एक बात बताओ, जब आप deposit less करोगे ना, तो इसमें ये वाला deposit less नहीं करोगे, य Logically है ना, एक बात बताओ, इस पे तो tax लगना चाहिए, भाई पहले जो आप deposit कर रहे थे, वो तो आपकी non-taxable deposit थी, क्योंकि उस पे already आपने tax भर रखा था, जैसे ये मैं मालो मेरे bank account से transfer कर रहा हूँ, ये bank account से transfer कर रहा हूँ, ये तो non-taxable deposit है, बट आपको जो bonus दिया dream 11 वालों है, या 11, my 11 circle वालों है, ये तो तुमारे, इस पे भी तो tax लगना चाहिए, तो ये तुमारे taxable deposit में जाएगा, रुको सब समझेगा, तो देखो, मैंने क्या बोला, अब आप इस account को निहारो, क्या हुआ, सबसे पहले हमारा opening balance 60,000 था, हमने क्या किया, 50,000 का deposit मारा, 80 1000 का withdraw किया, तब TDS नहीं आया, क्यों नहीं आया, क्योंकि 80,000 में से आप deposit को less कर दो, और opening balance को less कर दो, minus balance आ रहा है, तो आपका TDS नहीं आएगा, फिर मैंने क्या किया, में मेरे bank account से और deposit हुआ 70 का, जून में मेरे कुछ bonus मिला, bonus और मिला 11,000 का, अब एक बात समझना, जुला में आ गया, तो यहाँ पे देखिए, मैं एक काम करता हूँ, इन्होंने क्या बोला, 92,000 में subsequent withdrawal जब कर रहा हूँ, जुलाई में, तब कितने पे TDS कटेगा, तो यहाँ पे sequence को समझीए, पहले आपको क्या करने का, aggregate amount withdraw from the user account till the date of subsequent withdrawal, तो subsequent withdrawal इस date तक मैंने कितना withdraw किया, तो दोन 72 का, तो 1,72,000 में ने withdraw कर दिया, अब एक बात बताओ, दूसरा क्या बोल रहा है, aggregate amount, भी किसको बोलेंगे, aggregate amount of non-taxable deposit made till the time of subsequent withdrawal, मतलब जब मैं यह subsequent withdraw कर रहा हूँ, यह 92,000, इस date तक आपका कितना non-taxable deposit किया था आपने, तो एक बात बताओ, इस date तक आपका deposit तो यह 3 है, यह तुमारा non-taxable deposit है, आपने bank से लाया हुआ, इस पर आपने tax भरा हुआ रहेगा, तो यह आपको less करना है, 11,000 less नहीं करना, जो आपको bonus वगेरा मिलता है, वो 11,000 आपको less नहीं करना, क्योंकि यह तो आपका taxable deposit है, इस पर तो tax लगना चाहिए, तो यह आपको less नहीं कर होगे, आप क्या करोगे, 50 और 70, तो 70 प्लस 50 आपका आगया कितना, 1,20,000, तो बेटा, 1,20,000 है, वो आपका aggregate deposit है, अभी तक, तीसरा, opening balance कितना था, तो आपका opening balance है, वो आपका 60,000 था, and चौता, आपके क्या पहला जब withdraw हुआ था, तब क्या कोई TDS कटा था, क्या answer is no, उस withdrawal पे कुछ भी TDS नहीं कटा था, तो अब आप देखिए, आपका amount कितना आता है, तो यहाँ पे 1,72,000, minus 1,20,000, minus 60,000, यह भी तो negative हारा है, तो मैं एक बात बताओं, यहां second withdrawal पे भी आप कोई भी TDS नहीं आएगा, second withdrawal पे भी आपका कोई भी TDS नहीं आएगा, क्योंकि आपका aggregate withdrawal आप देखेंगे, जब आप सब sequence withdrawal कर रहे है, उस time पे आपका कोई TDS नहीं आएगा, 80,000 है, वो आपका यह withdrawal, 92,000 आपका यह withdrawal, यह total withdrawal आपने किया, और minus 50,000 है, यह आपका non-taxable deposit, 70,000 आपने bank से deposit किया, और opening balance आपका 60,000, no need to deduct the TDS, अभी आपको TDS नहीं काटना, लेकिन एक बार समझो, एक और withdraw मारा आपने, in the month of the Feb में जाके, यहाँ पे देखिए, आपका Feb में जाके withdraw हुआ, उसके बाद यह हो गया था, फिर आपका, sorry, August में जाके एक और deposit हुआ, क्योंक चलिए bank से आपने 30,000 का deposit किया, अब उसके बाद में आपने withdraw किया 75,000 in the month of the Feb, 10th Feb 2024 को आपने withdraw किया 75,000, तो अब आप एक काम करिए, कि आप लीजिए सबसे पहले aggregate आपके withdraw कितने हैं, तो aggregate withdraw की अगर मैं बात करूँ तो 80,000, 92,000 and 75,000, तो 80,000, 92,000 and 75,000 इतना आपने उस user account से withdraw किया, minus आपका deposit कितना है, जो non-taxable deposit है, जिस पैसे पर आपने tax भरा हुआ था और उसी पैसे को आपने यहाँ deposit किया, जो आपने bank वगिरा से transfer किया, तो वो deposit कितना है, तो मैं बोलू, वो deposit एक तो तुमारा ये 50,000 है, एक 70,000 है और एक 30,000 है, तो 50,000, 70,000, 30,000 and आपका opening balance कितना था, 60,000, तो इसको आप लेस कर दीजिए, तो ये deposit 50,000, 70,000 and 30,000 and opening balance आपका 60,000, तो अब बताईए आपका कितना balance बच जाता है, तो यहाँ पे आप देखते है, 80,000 plus 92,000 plus आपका 75,000 plus आपका 90,000, it comes to 3,000, sorry 90,000 नहीं, 80,000 plus 92,000 plus 75,000, it comes to 247, minus आपका deposit कितना है, 50,000, minus आप 70,000, minus आप 30,000 and opening balance कितना था, 60,000, तो कुल मिला कि 37,000 amount आया और इस 37,000 पे अब TDS काटना पड़ेगा, अब जो 37,000 है, इस 37,000 पे ये TDS काटेंगे, 30% की rate से, तो आप जब 37,000 जो है, उस पे TDS कटेगा, जब आप यहाँ पे 75,000 विड्रॉ कर रहे हैं न, तो 75,000 विड्रॉ करते टाइम, आपको यहाँ 37,000 वाले amount पे TDS कट जाएगा, at the rate 30%, second, 10th, sorry, 10th Feb 2024 को अब TDS कटेगा, और जब 10th Feb को TDS कटा, तो मार्च की साथ तारिक तक ये TDS government को जमा कराएंगे, देखो, बड़ा simple सा concept है, आपको TDS कब काटना है, तो TDS का पड़ेगा हर विड्रॉल पे, लेकिन कैसे calculate करेंगे, कि विड्रॉल पे कितना, किस पे amount पे TDS काटना है, देखो, पहला विड्रॉल हुआ, तो आपको ये देखना है, कि इस account से aggregate विड्रॉ कितना हो रहा है, deposit कितना हुआ था, और minus opening balance कितना था, तो आप एक काम करिए, वि TDS काटना है, तो यहाँ पे, अब एक और विड्रॉ हुआ भईया, एक और विड्रॉ हुआ 90,000 का, तो 90,000 पे देखो, आपका एक और विड्रॉ हुआ in the month of the March, तो इस पे भी TDS आएगा, अब इस पे कैसे TDS आएगा, तो आप करिए, एक बात देखिए, कि total विड्रॉ कितन 90,000, तो आपका aggregate withdrawal जो है, वो आपका हुआ 3,37,000, अब आपने aggregate deposit कितना किया था, वो less कर दीजिए आप इस date तक, तो इस date तक aggregate deposit में ये किया था, ये किया था, तो आप इसमें से minus करेंगे, 50,000, means 337,000, minus 50,000, minus 70,000, and minus 30,000, और आपका opening balance application का कितना था, 60,000 था, अब एक बात 127 आया, और पहले क्या आपको text लगा है या नहीं, लगा है न, इसके पहले वाले withdrawal पे आपका 37,000 पे TDS अल्रेडी कर चुका है, तो minus कर दीजिए 37,000, तो अब बचेगा 90,000, और 90,000 पे TDS काटा जाएगा, इस date को 15 March 2024 को, so 15 March 2024 को आपके 90,000 पे TDS काटेंगे, at the rate 30%, तो देख विड्रॉ करोगे न, वो TDS काटेगा, इन दोनों चीज़ों पे आप ध्यान दो, बस, देखो, सबसे पहला आपका पहला विड्रॉ हुआ, तो पहला विड्रॉल, विड्रॉल का मतलब उस user account application से आप पैसा बाहर कितना लेकिया, आप अपने ICICI bank में कितना ट्रांसपर किया तो देखो, आप विड्रॉ लीजिए, माइनस अभी तक आपने deposit कितना किया था, वो माइनस कर दीजिए, और उस application का opening balance कितना था, वो माइनस कर दीजिए, जो बचेगा उस पे TDS काटना है, लेकिन negative आगया तो TDS नहीं काटना, अगर आप subsequent withdraw करते है, तो क्या होगा, तो aggregate आ अगर मानलो पहले किसी withdrawal पे text लगा है, तो उस amount को भी माइनस कर दीजिए, जो बचेगा उस पे अब TDS काट दीजिए, लेकिन एक बात समझना, अब last date पे TDS और गटेगा, और last date पे TDS किस पे गटेगा, तो last date में आपको क्या करना है, बड़ा simple है, A plus D minus B plus C plus E, इसका मतलब आपने कितना withdraw किया, वो ले लीजिए A में, D का मतलब, क्योंकि last date पे बात कर रहे है, तो आपका closing balance कितना है, उस account को उसको add कर दीजिए, तो A plus D, A का मतलब कितना withdraw किया अभी तक, D का मतलब closing balance कितना था, उस user account में उसको आप add कर दीजिए, तो ये total हो गया, अब आप इसमे से क्या करिए, इसमें से भाईया, आपका aggregate deposit कितना था पूरे साल में, उस deposit को add करिए, आपका opening balance कितना था, उसको add कर दीजिए, और जिस पे already पहले TDS कट चुका है, withdrawal के time पे, उसको भी add कर दीजिए, इन तीनों को add करके, आप less कर दीजिए, A and D में से, तो आपको last में closing balance ज withdraw हुआ, तो 337 आया, total withdraw 80, 92, 75, 90, ये आपका 80, देखिए, 80, 92, 75, 90, ये withdraw हुआ, आपका closing balance कितना है account में, तो closing balance आपका 72,000 बचा है, तो 72 को add कर दीजिए, minus करिए, आपने कितना deposit किया था, तो deposit आपने किया था, एक तो 50, एक 70 और एक 30, तो 50, 70 एन 30 इतना deposit किया था, तो आप इसमें से 50, 70 एन 30 लेस कर दीए, आपका opening balance कितना था, 60 था, उसको लेस कर दीजिए, और पहले क्या TDS कट चुका है amounts पे, answer is yes, पहले आपका TDS, यहाँ पे 37,000 पे कटा था, यहाँ पे 90,000 पे कटा था, तो इस पे भी आप लेस कर दीजिए, अब आपके पास balance कितना बचेगा, 72 बचेगा, तो 72 पे आप 30% की rate से TDS काट लीजिए, 31st March 2024 को, तो 31st March 2024 को, आप 72,000 पे TDS काटीए, देखो, ultimately आपका TDS जो net है ना, वो 199 पे ही कट रहा है, कैसे 199 पे कट रहा है, एक बात बताओ, यहाँ पे आपने TDS 37 पे काटा, यहाँ पे TDS आपने 90 पे काटा, आप टोटल करिए, 37 प्लस 90 प्लस आपका 72, तो बेटा, 199 पे कटा, और उसके हाथ में taxable भी तो 199 ही हो रहा है, भाया, उसके हाथ में जो taxable है, आप देखिए, इसके हाथ में taxable भी 199 हो रहा है, और आपका TDS है, वो TDS भी आपका 199 पे ही काट रहा है, बट TDS काटना कब है, व देखो, अगर माल लो, ये पूरा जो पड़ा, TDS परपस के लिए, अगर मैं summarize करना चाहूँ, तो आप TDS कैसे काटोगे, कौन काटेगा, ये जो application वाले है, जो online betting application वाले है, वो लोग TDS काटेंगे, अब एक बात समझो, TDS ये लोग कैसे काटेंगे, कैसे काटेंगे, तो उ TDS नहीं काटना, अगर आप subsequent withdraw करते हो इस साल में, तो subsequent withdraw करते time, total aggregate withdrawal कितना है, वो लीजिए, minus aggregate deposit कितना किया था, वो less कर दीजिए, और आपका opening balance कितना था, वो less कर दीजिए, जो बचेगा, उस पर TDS काटीए, अब एक और चीज़ समझना, last date पे आपको क्या करना है, जब last date 31st March को, इस साल का aggregate withdrawal कितना है, उसकी total करिए, closing balance कितना है, उसको add up कर दीजिए, और minus क्या करेंगे, जितना आपने deposit किया था, उसको आप minus कर दीजिए, opening balance minus कर दीजिए, पहले जिस amount पे TDS कट चुका है, उसको minus कर दीजिए, जो बचेगा, उस पे आपको 31st March 2024 को TDS काटना है, तो TDS आपको देखो, दो time पे काटना है, एक तो withdrawal के time पे काटना है, और एक last balance बचेगा, उस पे भी आपको TDS काटना है, withdrawal के time पे कैसे काटना है, last balance पे कैसे काटना है, एक बार मैं वापस बता रहा हूँ, देखो, पहला first withdrawal, तो जब आपका first withdrawal होगा, तो देखेंगे, withdrawal amount कि कर दीजिए, अब आपकी subsequent withdrawal में क्या करेंगे, जब subsequent withdrawal कर रहें, तब total withdrawal कितना हो रहा है, aggregate वो ले लीजिए, minus aggregate deposit कितना था, वो ले लीजिए, और opening balance कितना था, वो आप less कर दीजिए, और अगर पहले TDS कटा है, तो वो amount पे less कर दीजिए, जो बचेगा, उस पे आपका TDS कट देगा, and last date पे फिर क्या करना है, 31st March को TDS काटना है, कौन से amount पे, आप लीजिए, इस साल में aggregate withdrawal कितने है, उसके साथ में आपका closing balance उस application में कितना बचा है, उसको add up कर दीजिए, minus कर दीजिए, आपने deposits कितने किये था, aggregate वो minus कर दीजिए, आपका opening balance minus कर दीजिए, और जिस पहले withdrawal पे TDS कट चुका है, उसको minus कर दीजिए, जो बचेगा, उस पे TDS काटना पड़ेगा, तो guys, मैंने बड़ी मेहनत करके आपके लिए example बनाया है, और इस example से आप connect कर पाओगे, और ये connect कर पाओगे, कि taxable 199 हो रहा है, यह 199 taxable हो रहा है, और यहाँ TDS भी 199 पे कट रहा है कि अगर आपके बास multiple user account है, तो क्या होगा, multiple user account है, तो क्या होगा, जैसे मान लो, मैंने my 11 circle पे दो account बनाया है, मैंने ही बनाया है, pen number मेरा ही है, KYC मेरा है, मैंने 2, 3, 4, 5 account बना दिये, तो आपको सब account को merge करना पड़ेगा, सब account को merge करना पड़ेगा, और सब account का deposit withdrawal एक सा 4, 5 account बना दिये, तो आपको क्या करना पड़ेगा, all account को merge करना पड़ेगा, और merge करने के बाद है, आपको TDS implication है, वो आपको देखनी पड़ेगी, तो देखिए क्या दे रखा है, multiple user account, in case of multiple user account, of the same user, each user account shall be considered for the purpose of calculating net winning and the deposit and withdrawal and balance in the user account, shall means aggregate of deposit, withdrawal or balance in all the user account, and transfer from one account to another account will not be treated as deposit or withdrawal, तो जैसे मानलो एक ही application पर आपके पाद 4 account है, तो वो चारो account को merge किया जाएगा, जो उनकी deposit है, वो merge किया जाएगी, जो उनका opening balance से वो merge किया जाएगा, जो closing balance से वो merge किया जाएगा, और उसके बाद TDS देखा जाएगा, और फिर एक account से दूसरे account में ड account है, dream 11 पर, और dream 11 पर एक account से दूसरे account में डाला, तो ये ऐसा नहीं माना जाएगा, कि एक जगे से withdraw हुआ है, दूसरी जगे deposit हुआ है, उसको withdrawal deposit दोनों से बाहर रखा जाएगा, मैंसे उसको withdrawal deposit नहीं माना जाएगा, चलिए, इतना जो discussion किया, इसके उपर अगर आपका कोई doubt है, तो आप मुझे पूछ लीजिए, नहीं तो इसके आगे बढ़ते हैं, इतना जो पड़ा, उसको आप एक बार, कोई doubt है तो मुझे बताईए, इतना जो पड़ा, इसमें कोई doubt है तो मुझे बताईए, सर अगर किसी की annual income basic है यहां पर basic exemption का benefit नहीं मिलता विनिंग यह जो income रही उस पर basic exemption का benefit नहीं मिलता कोई डाउट नहीं है clear है अब मैं आपको एक interesting चीज़ बताता हूं एक बाद बताओ एक बाद बताओ अगर 31st March को जो TDS कटा वो 30th April तक deposit होता है चल General, इधर बतावाइए, एक चीज़ बतावाइए, कभी-कभी ऐसा भी तो हो सकता है कि किसी को गाडी जीत गया अब एक बात बात बताओ गाडी अगर जीत गया, अगर गाडी कोई जीत गया, break नहीं दूँगा मैं, break a section के बाध दूँगा अगर कोई बंदा गाड़ी जीत गया तो question ही आता है कि अगर कोई बंदा गाड़ी जीत गया तो गाड़ी पे कैसे TDS आएगा सर्फिर क्योंकि गाड़ी तो deposit में भी नहीं आएगा और नहीं withdrawal में आएगा एक बात बताओ बड़ा simple सा logical चीज है कि ये मेरा एक प्रोबो पे account है और मेरा ये मानलो प्रोबो या ये जो application है इस application पे मेरा account है और मानलो मुझे गाड़ी जीत गया तो एक बात बताओ जब गाड़ी जीत गया जब मैं गाड़ी जीता तो question ही आता है कि मैंने car जीत गयी कि जो ये 11 circle वाला जो application है, उस पे आपको थार मिलेगी, अगर आपने कोई मानलो पैसा जीत, थार मिलेगी, तो एक बात बताओ, थार जो मिला, वो थार ना तो account में deposit में आएगा, और ना ही ये withdrawal में आएगा, ना ही ये withdrawal में आएगा, ये तो कहीं पे भी नहीं आएगा, ना त section में TDS कटेगा या नहीं, तो इसको लेके CBTT ने clarification दिया, क्योंकि एक बात बताओ, application से जो withdraw deposit करते हो, वो तो आएगा, लेकिन आपको गाड़ी जीत गए, अब गाड़ी जीत गए, कार जीत गए, तो क्या होगा, तो यहाँ पे इन्होंने क्या बोला, कि अगर आप कार जीत दिना, यह माना जाएगा, कि यह जो कार है न, यह आपका taxable deposit हुआ account में, और इतना ही आपने withdraw कर लिया, यह taxable deposit हुआ, और इतना ही आपने withdraw कर लिया, और इस पे TDS आएगा, देखो, अगर जो कार है, वो कार, for an example मालो मेरा एक account है, मेरा यह account है, गर के ठीक है, मेरे को कार मि गई 15 लाग की, अब 15 लेक का मुझे कार मिला, तो ये माना जाएगा, कि ये कार का 15 लेक है, ये मेरे अकाउंट में taxable deposit है, जैसे बोनस हो रहा था ना, बोनस वा, जैसे, ये taxable deposit है, तो taxable deposit, ऐसे भी अपन वो deposit में less नहीं करेंगे, deposit में हम सिरफ non taxable deposit less करते हैं, तो ये मेरा taxable deposit है, ये ही मैंने withdraw कर लिया, और बेटा इस पर TDS आजाएगा, इस पर TDS है, वो TDS आएगा करके, ठीक है, एक example लेते हैं, और example से समझने ही कोशिश करते हैं, मैंने यहाँ पर एक example बनाने की कोशिश की है, समझने की कोशिश करी है, देखिए क्या दे रखा है, payment in cash और kind, एक partly in kind and partly in cash, and not from the user account, ये user account से नहीं मिल रहा न, car जो है वो तो user account से धोड़ी मिल रही है, वो तो ऐसे आप car जीत गए, तो, the provision shall apply to calculate net winning by deeming that the money equivalent to the such payment, money equivalent to the such payment has been deposited as a taxable deposit in the user account and equivalent amount has been withdraw from the user account at the same time and shall accordingly be included in the amount. amount a, amount a का मतलब withdrawal में लिया जाएगा, amount a का मतलब आपका withdrawal में लिया जाएगा, amount a का मतलब आपके withdrawal में लिया जाएगा, और ये माना जाएगा, आपने 12 lakh withdraw किया है, और जो withdraw करते हो, उसमें से less क्या होता है, आपका अगर कोई deposit है, non taxable deposit, opening balance आप less कर दीजिए, जो बचेगा उस Mr. Chetan won Mahindra Thar on My 11 circle, FMV of car है, वो 12 lakh है, in this case, 12 lakh treated as taxable deposit in the user account, like a bonus, जैसे bonus हुआ, ठीक है, इतना का इतना withdraw हो जाएगा, और withdrawal पे TDS आजाएगा, in the user account, and same time, it is treated as withdrawal, and TDS at the rate 30% is applicable on the 12 lakh under section 194 BA, In this case, My 11 circle will release the car only after ensuring that tax on such winning is paid to the government, माल लो, इनके पास इतना पैसा ही नहीं है, TDS काटने में, तो वो ensure करना पड़ेगा, जैसा मैंने आपको 194 BA में बताया था, कि आगे बाले को बोलेंगे उतना advance tax भर के आजा, या फिर उसको बोलेंगे तु मुझे पैसा दे, और फिर मैं तुझ जै कार दोंगा, उससे पहले कार नहीं दोंगा, ऐसा system यहाँ पे भी चलेगा, अब एक और चीज़ समझना, सर आप यह चो taxable deposit in the form of bonus है, तो जैसे अपन ने इस example में लिया था, कि यहाँ पे यह bonus जो मिला था, My 11 circle से, तो यह taxable deposit है, यह non-taxable deposit नहीं, बट question ही आता है, कि य taxable deposit जो है, क्या यह closing balance में आएगा या नहीं आएगा, यह आपके closing balance में आएगा या नहीं आएगा, क्या इस पे tax लगेगा या नहीं लगेगा, in simple word, कि आपको जो यह bonus मिला, My 11 circle से, जो मैं यहाँ पे बता रहा हूं, समझने कोशिश करना, यह बड़ा interesting point है, बड़ा tricky point है, क तो आपको मिला 10,000 का यह bonus, क्या closing balance जो लिया, आपने 72,000, इस closing balance में यह है, या नहीं है, यह include होगा closing balance में, या include नहीं होगा, इसको लेके clarification है, इन्हों ने बोला, कि अगर मालो तुमारा कोई भी bonus है, और वो bonus withdrawal bonus नहीं है, मिस आप उसको withdraw नहीं कर सकते, जैसे my 11 circle पे आप account बनाओ, आपको bonus में 200 रुपया मिलेगा, और वो withdrawal bonus नहीं है, अगर उसको withdraw नहीं कर सकते, तो बेटा, उसको closing balance में नहीं लेना है, अगर आप उसको withdraw कर सकते है, तो आप उसको closing balance में लेना है, अरगर आप उसको withdraw करी नहीं सकते तो उसको closing balance में नहीं लेना जैसे बहुत बार application क्या करती है हम आपको चलो 500 रुपया दे देते है अब 500 रुपया देते है और इसको सिरब आप game खिलने में यूज कर सकते है आप इसको withdraw नहीं कर सकते है तो जब आप withdraw नहीं कर सकते तो इसको closing balance में नहीं लेना है क्योंकि हमको 31st March पे closing balance पे भी आपको TDS काटना पड़ेगा कैसे करेंगे इस साल के withdrawal कितने है closing balance को add करिए और minus क्या करिए जितना deposit हुआ था opening balance को minus कर दीजिए तो question यह आता है कि क्या इसको closing balance में लेंगे या नहीं तो बड़ा simple है कि अगर यह जो bonus मिला क्या यह withdrawable है या फिर यह सिरफ game खेलने में use हो सकता है अगर game खेलने में use होता है तो इसको फिर आप closing balance में नहीं लेंगे बट अगर मालो यह withdrawable है तो आप इसको closing balance में लेंगे ठीक है तो देखिए यहाँ पे एक clarification है यह CBTT ने दिया है देखिए क्या दे रखा है if taxable deposit in the form of the bonus अगर आपको bonus मिलता है referral bonus मिलता है incentive देते हैं यह लोग कुछ promotional money देते है कुछ discount देते है and such deposit can only be used for playing the online games सिरफ आप इसको online games play करने में ही use कर सकते है and not for withdrawal अगर यह withdrawal के लिए नहीं है तो such deposit shall be ignored for the purpose of calculating the net winning and shall not be included in the amount of the BCD if in the future यहाँ पे जब भी आप net winning calculate करोगे उसमें यह consider नहीं होगा अगर यह withdrawable नहीं है यह आप withdraw नहीं कर सकते हैं तो in simple word आपको यह closing balance में consider नहीं करना लेकिन अगर मानलो यह तुमारा re-characterize हो जाता है or re-characterize and allowed to be withdraw अगर इसको withdraw करने को मिल जाता है then shall be deemed to be the taxable deposit at the time of such re-characterization and it shall be deemed that equivalent amount has been deposited in the user account at that time so आप simple सी चीज़े आप इतना ध्यान रखिए कि अगर मानलो आपका कोई deposit हुआ means आपको कोई bonus वगरा मिला अब यह जो आपको bonus मिलता है my 11 circle से तो question ही आता है कि जब यह bonus मिलता है bonus जो मिलता है तो sir एक बात बताओ जब हम यहाँ पे net winning calculate करेंगे तो देखो bonus का amounts ultimately आपके closing balance में आएगा या नहीं आएगा क्योंकि closing balance है वो अपन लेंगे तो closing balance में आपको नहीं लेना है अगर यह जो amount है closing balance में आपको नहीं लेना है अगर यह वाला जो amount है वो amount आप सिर्फ game खेलने में यूज करते हो लेकिन अगर आप इसको characterize कर देते हो कि इसको withdraw भी कर सकते है इन future जैसे characterize हो गया कि नहीं नहीं आप तो withdrawal बन गया तो withdrawal बन गया तो फिर आपके ये taxability के लिए आ जाएगा TDS purpose के लिए उसको consider करेंगे जैसे आपको पता है अपन ये application जो देख रहे थे प्रोबो वाला अब ये प्रोबो वाले application पर ऐसा था अगर आप देखोगे ना तो उसके ऐसा दे रखा था कि आपका जो यहाँ पर दो तरह के balance थे एक था promotional balance करके ठीक है और एक तुमारा जो था वो तुमारा normal balance था तो जो तुमारा promotional balance थे देखी आप देखींगे यहाँ पर दो तरह के balance थे एक तुमारा normal वाला balance और एक तुमारा promotional balance तो इन simple word promotional balance को अपने को consider नहीं करना promotional balance को अपने को कहीं consider नहीं करना अगर ये game खिलने में ही use होता है बट अगर ये withdrawable है इसको अगर आप पैसे को withdraw कर सकते हो तो फिर आपको consider करना पड़ेगा while calculating the net winning you got my point or not yes so this is the completion of this clarification उसके बाद में अगला clarification आपका जो है that is related to कि अगर आपने loan लेके पैसा डाला तो क्या उसको taxable deposit माना जाएगा non taxable deposit आपने tax बढ़ा हुआ पैसा नहीं है आपने किसी से loan लिया अरे मैंने loan लेके अगर पैसा डाला है यहाँ पे तो भी वो non taxable deposit ही है आप deposit लेते टाइम आप उसको less करोगे net winning निकालते टाइम उसको less करोगे तो देखिए क्या दे रखा है if user borrows some money and deposit in the user account will be considered as taxable deposit और non taxable deposit बेटा एक बात बताओ आपने अगर पैसा उधार लेके आपने game खेल रहे हो तो उधार लेके अगर आप dream 11 कर रहे हो तो उस particular case में यह तुम्हारा non taxable deposit यह CDC बात है यह आपका deposit है आपने भाई लोन लिया है आप ऐसा तो नहीं बोलोगे इस पे तो आपने tax कहां भरा इस पे loan लिया है भाई यह तो less होना चाहिए ना इस पे दोड़ी tax लगेगा तो देखिए answer for non taxable deposit it is necessary that amount deposited by the user is not taxable that is it is already taxed income in case where user borrow the money and deposit in his user account it shall be considered as a non taxable deposit only now next part guys इनोंने एक clarification यह दिया इस बाला clarification को इतना याद भी नहीं रखोगे तो चलेगा कि जो छोटे छोटे winning है अगर कोई account ऐसा है जिसका बेचारे का पूरे महीने में withdrawal 100 रुपे से कम है 100 रुपे तक ही withdrawal होता है तो उस पे TDS नहीं काटना उस पे TDS नहीं काटना ऐसा clarification इनों ने दिया कि अगर मालो पूरे महीने का जो withdrawal है वो 100 रुपे से जादा नहीं है 100 से जादा नहीं है ऐसे चुटे-चुटे लोग जो player होते है उनके case में TDS नहीं काटना तो देखिए क्या दे रखा है In order to remove difficulty in deducting TDS for insignificant withdrawal it is clarify that tax may not be deducted on withdrawal on the satisfaction of all the following condition अगर यह 3 conditions satisfied हो जाती है तो आपको TDS नहीं काटना कौन-कौन सी 3 conditions पहला Net winning comprise in the amount withdrawal does not exceed the 100 रुपे जादा का withdrawal नहीं है and दूसरा tax not deducted on account of this concession is deducted at the time when the net winning comprise in the withdrawal exceed 100 in the same month or subsequent month or if there is no such withdrawal at the end of the financial year अगर मान लो बेटा यहां पे इन्हों ने बोला कि अगर आगे जाके कभी किसी महीने में 100 रुपे से जादा हो गया तो आप TDS काट लोगे जो पहले पे नहीं काटा था उस पे भी आप TDS काट लोगे जैसे for an example इस महीने में विड्रॉप सिरफ 80 रुपे था तो TDS नहीं कटेगा अगले महीने में विड्रॉप मान लो यहां पे 150 हो गया तो 150 मले 100 को क्रोस कर दिया तो जो पुराना नहीं काटा था उस पे भी TDS काटना पड़ेगा तो आप यह एंशूर करोगे आगे जाके अगर किसी महीने में 100 रुपे से ज़्यादा का विड्रॉल हुआ तो उस केस में हम TDS काट लेंगे यहां पे जो डिड़क्टर है वो एंशूर करेगा कि भाहिया अगर मान लो कल उट के ऐसा हुआ कि मैं 100-100 रुपे से नीचे के विड्रॉल पे आपका फोरे एंग्जांपल 110 हो गया अब तो 110 में पूरे पे TDS काटना पड़ेगा अब मान लो TDS काटने के लिए पैसा ही नहीं बचा आपके यूजर अकाउंट में तो उस पर्टिकुलर केस में जो और्गेनाईजर है मलब जो अप्लिकेशन वाला है वो अपनी जेब से TDS गवर्मेंट को भरेगा ऐसा उसने यहां पर लास्ट पॉइंट में बोला है कि देखो देखो देटर अंडर्टेक्ट अंडर्टेक्ट अब रस्पोंसिबिलिटी अप पेइंग दिफरेंस if the balance in the user account at the time of tax deduction under section 194 BA is not sufficient to discharge the tax deduction liability calculated you got my point or not yes so 194 BA करके that is winning from online games online games से winning होती है उस पे TDS कैसे करता है pair any person, pay any person rate रहेगा 30% लेकिन बात हुथ हो online winning taxable कितना होता है तो taxable के लिए हमको जाना पड़ेगा section 115 BBJ पे वो कहां दे रखी है 115 BBJ section मैंने आपको उस topic में जो पहला वाला topic था उसमें भी ऐसा एक example लिखवा के कराया था यहाँ पे भी मैंने आपको एक example दिया 115 BBJ क्या बोलती है कि आपकी online winning की net income taxable होगी बट net income कैसे निकालेंगे तो आप एक काम करो ना पहले इस साल में जितना आपने अपने user account से withdraw किया है उस withdraw की total कर दो जितना withdraw किया उसकी total कर दो closing balance है उसको आप add कर दो और जितना आपने उस user account में deposit किया है ठीक है non taxable deposit एंड आपका जो opening balance है वो non taxable deposit और opening balance उसका aggregate करके आप less कर दीचिए तो जो बचेगा वो तुमारी net winning होगी और net winning पे आपको 30% की rate से tax लगेगा और winning के सामने जहां special rate से taxable होता है ना वहाँ पे आपको basic exemption के benefit नहीं मिलते तो कोई भी winning के सामने आपको basic exemption का benefit नहीं मिलेगा अब एक बात बताओ तो यहाँ पे आप ऐसे connect करके देखो कि अगर आपको कोई promotional deposit मिला था promotional या referral या bonus या वो मिला था तो वो क्या हम यहाँ पे net winning की income निकालते time consider करेंगे answer is देखो अगर वो promotional balance सिरफ game खिलने में use होता है सिरफ आप game खिलने में use कर रहे हो तो आपको कहीं consider नहीं करना है उसको अलग ही छोड़ देना है उसको आपको net winning calculate करते time आपको withdrawal या closing balance में नहीं लेना है withdrawal या closing balance में आपको नहीं लेना है वापस बोल रहा हूँ देखो जो आपका account रहेगा उस account में जो promotional balance रहेगा यह जो promotional balance को आपको अपनी net winning calculate करते time कहीं consider नहीं करना, अब देखो taxability के point of view से सोचोगे न तो easily समझेगा कि promotional balance को हम नों हमको withdrawal या closing balance में नहीं लेना, तो आपको net winning कैसे निकालते हैं, इस साल में जितना withdrawal किया उस application से पैसा निकाला और last में कितना closing balance उसको add कर दो, जितना deposit किय या उस account में और opening balance कितना था, उन दोनों को total को less कर दो, ध्यान रखना promotional balance से जो bonus है, referral वगिरा है, वो आपके withdrawal या closing balance में नहीं आएगा, अगर वो तुमारा वो नहीं आएगा, अगर तुमारा जो है, वो game खिलने में यूज होता है, लेकिन अगर वो withdrawal है, तो obviously जब आप withdrawal करो withdraw करोगे, उसमें आएगा, या फिर closing balance में फिर आपको उसको include करना पड़ेगा, अब अपन बात करते है TDS की, कैसे TDS कब काटना है, बड़ा simple है, TDS कब काटना है, तो देखो, TDS काटना है हर withdraw पे, जैसे ही आप withdraw करोगे, उस withdraw पे, as well as the last day पे 31st March को, दोनों टाइम पे आपक तो पहले withdraw पे, आपने amount withdraw कितना किया, वो ले लीजे, minus आपने deposit कितना किया था, वो minus कर दीजे, and guys, minus opening balance कितना था, वो minus कर दीजे, जो बचेगा, उस पे 30% TDS काट लो, लेकिन अगर ये amount negative आता है, तो इस पे TDS नहीं आएगा, लेकिन subsequent withdrawal हुआ थो, subsequent withdrawal के time पे आप देखिए, total aggregate withdrawal कितने हुए उस दिन तक, minus कर दीजे, total aggregate deposit कितने थे, वो minus कर दीजे, और opening balance कितना था, वो भी आप minus कर दीजे, जो बचेगा, उस पे आप TDS काट लीजे, और अगर मानलो, पहले already TDS किसी withdrawal पे कट चुका है, तो जिस amount पे TDS कट चुका है, वो भी आप minus कर दीजे, last वाला कितना है, वो add करीए, अब देखो, closing balance में अगर वो referral bonus है, और वो सिरफ use होता है, उसमें, किसमें use होता है, game खिलने में तो उसको include नहीं करना, तो आपके जितने total withdrawal है, वो लीजे, उसमें आपका क्या करना है, closing balance है, उसको add कर दीजे, इस साल में total deposits कितने थे, वो आप ले ल बताया, अगर मानलो, अगर car वगेरा मिल जाता है, तो उसपे भी TDS कटेगा, answer is yes, यह माना जाएगा, कि यह तुम्हारा taxable deposit है, मतलब आपके deposit में नहीं आएगा, सीधा यह withdrawal में आएगा, और बेटा withdrawal में आएगा, तो उसपे TDS कट जाए, गा करगे, ठीक है, चलिए, आप चालू कर रहे है, और वो section कौन सी है, तो आप ऐसे याद रखोगे, एक section होती है, जिसका नाम है 206C, subsection 1G, subsection 1G, 1F Ferrari गाड़ी वाला, ठीक है, 1G, 1G क्या बोलता है, समझने ही कोशिश करना, all people pay attention, आप समझने ही कोशिश करना, lawmakers यह बोलते है, 1G में, कि आपको पता है, पैसा बेज सकते हैं, इंडिया से बाहर एक पैसा बेजने की एक limit होती है, आपने कभी सुना, LRS scheme के बारे में, LRS scheme के बारे में सुना, LRS का मतलब होता है, liberalized remittance scheme of the RBI, और RBI का LRS scheme है, उसमें इंडिया से बाहर कितना पैसा बेज सकते हैं, हर साल पता है, आपको LRS limit, LRS limit in इंडिया 2,50,000 डॉलर इंडिया में RBI की ये वेबसाइट है और RBI की वेबसाइट पर दे रखा है कि LRS में there is no restriction on the frequency of remittance however the total amount of foreign exchange purchase or remitted through all sources in India during the financial air should be within the cumulative limit of the USD 2,50,000 एक बात समझना USD 2,50,000 है वो 2,50,000 डॉलर जो है वो आप इंडिया के बाहर बेज सकते हैं एक साल में इस maximum limit जो है वो आपके लिए है 2,50,000 डॉलर as per the RBI ये RBI की वेबसाइट पर मैं हूँ और ये RBI की वेबसाइट पर बता रखा है LRS क्या होता है LRS का मतलब होता है इंडिया के बाहर आप पैसा कितना जैसे माल लो मैंने सोचा मैं दुबऐ में फ्लैट खरीदूंगा मैंने सोचा कि मैं दुबई में फ्लाट खरीदूगा तो दुबई में फ्लाट खरीदने के लिए मुझे इंडिया से पैसा बेजना पड़ेगा तो मैं एक साल में कितना बेज सकता हूँ 2,50,000 डॉलर, अगर आप 2,50,000 डॉलर को 80 से multiply करेंगे, तो it will comes to approximately 2 करोड के आसपास आता है तो आप यह समझ सकते हैं कि every year इंडिया से आप 2.07 करोड अगर आप perfectly आज की rate से multiply करेंगे, तो 2 करोड के करीब आप इंडिया के बाहर भेज सकते हैं आप बहुत बार सोचते होंगे, चलो apple के share खरीद लेते हैं, अपन लोग है वो apple के share खरीद लेते हैं, टेसला के share खरीद लेते हैं, तो एक साल में कितना पैसा इंडिया के बाहर भेज सकते हैं, पता है that is the 2,50,000 डॉलर अब एक पास समझना, ये सब चीजों को, ये सब चीजों को ये सब चीजों को control करने के लिए and track करने के लिए हमारी government ने एक section लाई 206C subsection 1G, और 206C subsection 1G क्या बोलता है इधर देखना, अब आपका ध्यान इधर होना जी है आप book में कहीं पे भी नहीं देखोगे, ठीक है इधर देखो, इन्होंने क्या किया पहले ये section क्या बोलती थी इस साल से कुछ amendments है, वो amendments क्या है वो मैं आपको बता हूँगा, ये section बोलती है कि अगर कोई भी authorized dealer है अगर कोई भी authorized dealer है authorized dealer का मतलब जिसके थुरू आप इंडिया के बाहर पैसा भेजते हो example के जितने भी bank है वो सब authorized dealer है जितने भी bank है, जैसे kotak के थुरू आप इंडिया के बाहर पैसा भेज सकते हो ICICI के थुरू भेज सकते हो, किसी के भी थुरू भी भेज सकते हो और इंडिया के बाहर अगर वो 7 लाक रुपेज पर एनम से जादा बेजता है, 7 लाक रुपेज पर एनम से जादा पैसा बेजता है इंडिया के बाहर, तो उस पर्टिकुलर केस में बेटा, in excess of 7 लाक, मिन 7 लाक से जितना जादा रहेगा, उस पर 5% की रेट से TCS आएगा, य अगर कोई authorized dealer है, और authorized dealer के थ्रू, कोई भी person है, वो इंडिया के बाहर पैसा बेजता है, under the LRS scheme, जैसे इंडिया के बाहर आप share खरीदने के लिए पैसा बेज रहे हो, इंडिया के बाहर है, वो आप कोई treatment के लिए जा रहे हो, इंडिया के बाहर education के लिए जा रहे हो, किसी भ in excess of 7 lakh है न, उस पे 5% की rate से TCS आएगा, in excess of 7 lakh है, उस पे आपका 5% की rate से TCS आएगा, तो आपका TCS 5% in excess of 7 lakh, जैसे मैं एक example लेता हूँ, मैंने क्या किया, last year, ये Mr. BB है, और मैंने क्या किया, authorized dealer के थ्रू, for an example, मैंने पैसा बेजा इंडिया के बाहर, मैंने पैसा बेजा इं एक करोड रुपया बेजा, तो एक करोड रुपया बेजा तो उसमें से 7 lakh पे TCS नहीं आएगा, 7 lakh पे मुझे कोई TCS नहीं देना, बट 7 lakh के उपर जो 93 lakh रहेगा, उस पे बेटा 5% की rate से मुझे TCS देना पड़ेगा, 5% की rate से मुझे TCS देना पड़ेगा, मिस authorized dealer है, वो मेर एक amendment हुआ, और amendment यह हुआ, कि बेटा इस जो rate थी ना 5% की rate, इस 5% की rate को इन्होंने बढ़ा के और ज्यादा कर दिया, और इन्होंने बोला कि अगर आप 1st October या 2023 इस date या उसके बाद मैं पैसा बेशते हो, देखो date को याद रखना पड़ेगा, क्योंकि इसी साल से in between से amendment है 6 महीने मल अक्टोबर से, तो अगर आप 1st October 2023 या उसके बाद मैं आप पैसा बेशते हो, इंडिया के बाहर, और उसमें ध्यान रखना है कि वो पैसा किस लिए भेज रहे हो, पहली चीज़, वो जो पैसा है, वो पैसा आप किस लिए भेज रहे हो, अगर वो पैसा आप बेज रहे हो, education purpose के लिए, जैसे आपका बेटा कहीं foreign में पढ़ता है, या फिर वो पैसा आपका medical treatment में यूज होने वाला है, तो education या medical के लिए है, तो तो यहाँ पे बेटा rate आपकी 5% ही रहेगी, लेकिन अगर माल लो वो पैसा किसी other purpose के लिए आप इंडिया के बाहर बेज रहे हो, तो यहाँ पे TCS की rate को इन्होंने 20% कर दिया है, यहाँ पे TCS की rate है, उसको 20% कर दिया है, मतलब कुल मिला के एक बात बताओ, मोदी जी चाते हैं इंडिया के बाहर पैसा बेजो ही ना, आप सोचिए, अगर मुझे आज 1 करोड रुपया इंडिया के बाहर ब अगर आपका 7 lakh से जादा है तो, तो इन सिंपल वर्ड मैं आपको बताओ, देखिए यह section क्या बोलती है, यह section बोलती है कि किसी authorized dealer के थूप, आप 7 lakh पर NM से जादा कोई भी person है, वो इंडिया के बाहर रेमिट कर रहा है, under the LRS scheme of the RBI, और 7 lakh से उपर है, तो in excess of 7 lakh 5% की rate से TCS आएगा, लेकिन भीटा, यहाँ पे एक amendment हुआ और इन्होंने बोला कि 1st October 2023 या उसके बाद में अगर आप LRS के थूप, LRS में पैसा भेज रहे हो, अगर वो educational या medical purpose है, educational और medical purpose है, तो यहाँ पे आपका 5% की rate से TCS आएगा, लेकिन उसको छोड़के किसी दूसरे purpose के लिए, अगर मानलो आपका LRS जो remittance हो रहा है, उसमें आपका 20% की rate से TCS आएगा, अगर other purpose है, तो उस पे बाबु 20% की rate से TCS आएगा, बट obviously 7 lakh के उपर वाले पे, 7 lakh के उपर वाले पे, in this 7 lakh रुपे, 7 lakh पे TCS नहीं आएगा, यहाँ पे भी, अब जा 20% लग रहा है, उसमें भी 7 lakh तक नहीं आएगा, जैसे मैं आज की rate में बात करता हूँ, आज मैं 1st October 2023 के बाद मैं आगया, आज एक बात बताओ, आज मैं दुबई में flat खरीता हूँ, तो आज अगर मैं दुबई में flat खरीता हूँ, एक करोड रुपया बाहर भेजता हूँ, तो 7 lakh पे कोई TCS नहीं आज जा रहा हूँ, मेडिकल ट्रीटमेंट के लिए जा रहा हूँ, 20 lakh रुपेस इंडिया के बाहर भेजना पड़ा, तो बेटा 5% का rate लगेगा, 7 lakh तक कोई TCS नहीं आएगा, 7 lakh के उपर जो है, वो आपका TCS आएगा, at the rate 5%, तो इन सिंपल वर्ड आप इसको ऐसे याद 2023 से निर्मला सीतारमन जी ने अमेंडमेंट कर दिया, और बोला 1st October 2023 या उसके बाद, अगर आप educational purpose, medical purpose के लिए जा रहे हो, और पैसा भेज रहे हो, तो तो 5%, इसके अलावा, अगर कोई आप foreign remittance कर रहे हो, तो उसमें 20% की rate से government है, वो TCS government नहीं, sorry, authorized dealer है, वो TCS collect करेगा, और वो obviously government को pay कर देगा, ठीक है, चलिए, अब आप एक चीज समझना, अब एक चीज समझना, यहाँ पे एक चीज का उन्होंने exception डाल रखा है, कि अगर आप India के बाहर पैसा भेज रहे हो, और वो पैसा आपने educational loan ले रखा है, वो भेज रहे है, मिंस आपने क्या किया, अगर educational loan ले रखा है, और educational loan ले रखा है, और वो loan का पैसा अगर आप इंडिया के बाहर भेज दे हो, educational loan का पैसा है, वो आप इंडिया के बाहर भेज रहे हो, educational loan का पैसा इंडिया के भाहर बेज रहे हो तो वहाँ पे TCS से वो 5% की rate से नहीं आएगा वहाँ पे TCS सिरफ 0.5% की rate से आएगा वापस बोल रहा हूँ अगर आपने educational loan लिया example के लिए जैसे माल लो मेरा बेटा है वो माल लो foreign में पढ़ता है example ले रहा हूँ मेरा बेटा foreign में पढ़ रहा है अब अगर मैंने मेरे खुद के पास से पैसा भेज दिया खुद का पैसा भेजा तो तो 5% की rate से TCS 5% की rate से TCS लेकिन अगर मैंने क्या किया मैंने ICICI bank से educational loan लिया और वो educational loan का पैसा इंडिया के बाहर बेजा अगर educational loan का पैसा अगर मैंने ICICI बाहर बेजा तो बाबुझी यहां पे 0.5% की rate से आपका TCS आएगा अगर educational loan का पैसा जो है वो educational loan का पैसा अगर मैंने ICICI के बाहर बेजा तो सिरफ 0.5% की rate से TCS आएगा और बड़ा logical है ठीक है नहीं तो क्या होगा ना एक बात बताओ अगर यहाँ पे 5% आपको अपनी जेब से TCS गौवर्मेंट को देना पड़ेगा तो एक तो आप लोन ले रहे हो बैंक से अरे उसके पास मतलब पैसा है कहां करगी वो बैचारा लोन ले रहा है और उसमें तुम 5% TCS ले लोगे तो वो तो गलत है ना तो इसके लिए इन्हों ने बोला कि अगर एजूकेशनल लोन है जो की ATE में डिफाइन है एजूकेशनल लोन का मतलब जो हाइर एजूकेशन के ल सिरफ 0.5% की रेट से TCS आएगा बड़ा सिंपल है कि 7 लेक तक TCS नहीं आएगा इस सेक्शन में इस वाले कंपोनेंट में कहीं पे भी 7 लेक तक के अमाउंट पे TCS नहीं आएगा 7 लेक के जो उपर वाला रहेगा उस पे ही आपका 5% 20% या 0.5% आएगा चलिए मैं इसको ए जाद रखना है ग्लोबल नाम से क्या नाम से ग्लोबल या फिर इसको घूमने जाना रखना है क्योंकि घूमने जाने से रिलेटेट एक पॉइंट अभी है थोड़ी दिर के बाद इन्हों देखो क्या बोला कि अगर कोई भी परसन है वो और पैसा बेज रहा है अंडर दे L 2023 से और वो अमेंडमेंट ये बोलता है कि 1st October 2023 या उसके बाद में आप इंडिया के बाहर पैसा बेज रहे है और इंडिया के बाहर अगर एजूकेशनल या मेडिकल परपस के लिए बेज रहे है तो आपका 5% TCS रहेगा लेकिन किसी अधर परपस के लिए बेज रहे तो 20% T TCS आपका 7 lakh के उपर वाले component पे आएगा अगर आपने पैसा educational loan वाला लिया है और वो educational loan निकाल के और वो पैसा बाहर भेजा है तो उसमें आपका 0.5% की rate से TCS आएगा अब एक और चीज़ समझदा ये section का एक और component ये बोलता है कि अगर मान लो आप क्या करते है किसी person से OTPP का मतलब होता है Overseas Tour Package Program अगर आप Package खरीदते हैं गुमने जाने के लिए Package खरीदते हैं जैसे आप लोगों ने सोचा honeymoon जाएंगे और honeymoon के लिए आपने Maldives का Package खरीदा या फिर honeymoon के लिए आपने सोचा कि हम बाली सिंगापूर जाएंगे तो बाली सिंगापूर का Package that is called OTPP OTPP means Overseas Tour Package Program अगर आप OTPP खरीदते हैं तो अगर आप OTPP खरीदते हैं तो उस particular case में क्या होगा ना बेटा पहले यहाँ पे TCS का rate है वो हुआ करता था 5% यहाँ पे कोई limit नहीं है जैसे आपने OTPP 2 लाग का खरीदा तो भी TCS आएगा तीन लाग का खरीदा तो भ बढ़ा के कर दिया इन्होंने 1st October 2023 से यहाँ TCS की rate को बढ़ा के कर दिया 20% तो अगर आप किसी से OTPP खरीदे एक्जामपल के लिए लेता हूं मालो for an example एक seller है जिसका नाम है make my trip और make my trip से BB सर ने for an example यहाँ पे OTPP खरीदा तो make my trip से अगर हमने OTPP खरीदा तो उस particular case में 5% की rate से TCS आएगा OTPP का मतलब होता है कि अगर आप overseas tour package program करीते हो मैं इस package खरीते हो अगर आपने सिरफ flight book कराई है तो नहीं लगेगा TCS या सिरफ hotel book कराई है तो नहीं लगेगा लेकिन आपने सब joint कराया package कि इसको बोलते है बदा है कि जिसमें आपका traveling का, boarding का, lodging का, जितना की rate से आएगा पहले ये TCS 5% की rate से था वर 1st October 2023 से यहां पर TCS की rate 20% बढ़ा दी गई है तो आज कल आप देखोगे बहुत बार package ही बिकने कम हो गए है package अब लोग क्या गरते है अलग-अलग book कराते है flight अलग book कराई जाती है, hotel अलग book कराई जाती है, package नहीं बिकता, 20% का TCS rate डाल दिया है अब 20% आपका पैसा है वो अभी block हो जाएगा, अगर आप package खरीते हो तो 20% आपका पैसा है वो block हो जाएगा, 20% की rate से TCS आएगा तो इसको आप इस section को ऐसे याद रख सकते है, global में पैसा भेजना या गूमने जाना करगे चलिए, सब लोग on the page number, बहुत सारे example मैंने बनाये है इस वाले amendment से related, देखिए 206C subsection 1G घूमने जाना globally, ऐसा याद रख सकते हैं, पहला point Remittance of money more than 7 lakh under the liberalized remittance scheme of the RBI अगर RBI की LRS scheme में आप इडिया के बाहर पैसा भेजते हैं, तो जो इंडिया के परसंद रहते हैं, वो इंडिया के बाहर पैसा कितना भेज सकते हैं, हर साल का 2 करोड का एक limit है, बाहर आप घर खरीदने के लिए, बाहर आप कुछ और purpose के लिए बगिरा भेज सकते हैं educational और medical purpose के लिए हैं, तो हमेशा आपको 5% की rate से TCS आएगा, in excess of the 7 lakh, collector कौन होगा, authorized dealer collect करेगा, अगर other purpose के लिए हैं, तो पहले यहाँ पे rate 5% of amount in excess of 7 lakh था, लेकिन 20% का rate हो गया है, 1st October 2023 से, sale of OTPP अगर आप करते हैं, तो 5% को sale value पहले था, लेकिन बेटा अब इसकी rate है, वो 20% हो गई है, यहाँ पे, ओ सॉरी, मैंने एक चीज़ गलत कर दी, बताते time, मैंने आपको क्या बता है, पहले ऐसा था, क्या पहले कैसा था ना, क्या OTPP के case में 5% sale value का था, अब इन्होंने क्या किया, इस बार एक amendment किया, 1st October से, और 1st October से क्या किया, यहाँ एक 7 lakh की limit डाली, और बोला 7 lakh तक के package पे 5%, और अगर 7 lakh के उपर वाला package है, तो उसके उपर वाले पे आपका जो है, वो 20%, तो OTPP के case में, यहाँ पे एक चीज समझने ही कोशिश करना, मैंने आपको बोला, क OTPP के case में, क्या है, पहले क्या था, TCS का rate है, वो था 5%, कितना भी package का value हो, मिस 10 lakh, 15 lakh, कितना भी package का value हो, 2 lakh, 1 lakh, 5%, अब इन्होंने क्या गिया, अब इन्होंने यहाँ पे rate को ऐसे कर दिया, कि अगर मानलो, आपका जो package है, वो up to 7 lakh तक का है, तो उस पे तो 5% TCS लेकिन 7 lakh से उपर वाला package है तो 7 lakh के उपर वाले package पे जो है वो आपका रहेगा 20% की rate से TCS means 7 lakh तक पर 5% 7 lakh के उपर वाले पे आपका 20% की rate से TCS आएगा मैंने example लिया है उस example से अपन समझने ही कोशिश करेंगे मैंने यहाँ पे example लिया है बहुत सारे तो देखिए क्या rate दे रखा है पहले जो इसकी rate थी 5% of sale value था लेकिन with effect from 1st October 2023 up to 7 lakh 5% TCS और 7 lakh के उपर वाले अबोव 7 lakh पे है वो आपका 20% की rate से TCS आएगा अब यहाँ पे कुछ additional point दे रखे है कि TCS नहीं आएगा कब अगर TDS already deducted under any section किसी section में कि TDS cut गया है तो TCS नहीं आएगा अगर किसी section में TDS cut चुका है बेटा तो TCS नहीं आएगा जैसे मैं एक example लेता हूँ example क्या लिया है और एन example मैंने आपको बोला कि अगर आप मेंसे किसी ने All India first rank ला ली तो मैं आपको भेजने वाला हूँ Singapore अगर आप मेंसे किसी ने first rank ला ली तो मैं आपको भेजने वाला हूँ Singapore अब मान लो आप मेंसे किसी बंदे की first rank आ गई तो BB Virtuals Private Limited ने क्या किया BB Virtuals Private Limited आपके लिए एक सिंगापूर पैकेज बुक कराया किस से पता है make my trip से तो make my trip से हमने सिंगापूर पैकेज बुक कराया और उस पे हमने 194C में TDS काट लिया तो यह contract है और हमने उस पे TDS काट लिया तो बाबू फिर उस पे TCS नहीं आएगा अगर हम make my trip का TDS काट लेते तो यहाँ पे आपका TCS से वो नहीं आएगा यहाँ पे आपका TCS नहीं आएगा तो इस particular section में क्या होता है कि अगर आपका TDS कट चुका है तो वहाँ पे आपका TCS नहीं आएगा इस section में clarify किया example जैसा मैंने बोला कि मैंने क्या किया एक package book किया All India Rank 1, 2, 3 के लिए तीनों के लिए मानलो ठीक है तीनों के लिए BB Virtuals Private Limited नहीं एक package book किया make my trip से और make my trip का हमने 194C में TDS काट लिया तो जब हमने 194C में TDS काट लिया है तो यहाँ पे TCS नहीं आएगा आगे देखिए क्या दे रखा है अगर कोई buyer है वो central government है, state government, embassy, high commission, legation, concentrate, trade, representation या local authority यह अगर buyer है तो TCS नहीं आएगा जैसे central government, state government है इनोंने package book कराया मोदी जी कहीं गोमने package book करा लिया या local authority जो BMC वगरा होती है, municipality या उन्होंने अपने लोगों को कहीं गोमने भेज़दा इन्होंने इंडिया के बाहर पैसा बेजा तो यहाँ TCS नहीं आएगा अगर कोई non-resident अगर इंडिया में विजट करता है और वो package खरीता है तो क्या वो TCS आएगा वहाँ पे answer is no तो foreign जाने के लिए उसने वापस package खरीदा या इंडिया आने के बाद फिर इंडिया के बाद उसने सुचा वो Maldiv जाएगा Thailand जाएगा और वहाँ पर उसने package खरीदा तो यहाँ पर TCS नहीं आएगा करके ठीक है चलिए आगे क्या दे रखाए In case of the LRS, if remitted amount is out of the educational loan referred under section 80E that is higher education के ले loan लिया, taken from financial institution then TCS rate is 0.5% instead of the 5%. OTPP किसको बोलते है? OTPP means any tour package which offer visit to the country और countries और territory और territories outside India, including expenses for travel और hotel stay और boarding और lodging और any other expenditure of similar nature in relation to there too. मैं स्कुल मिला के आपका package जो खरीदते हो उसको बोलते है OTPP अब एक बात समझना है, clarification number 4 है, वो यह बोलता है, कि authorized dealers shall not collect TCS on the amount in respect of which TCS has been collected by the seller. अब एक बात बताओ, अगर आप package बेच रहे हो, तो package में भी तो क्या होता है, बहुत बार पैसा इंडिया के बाहर बेजना है, for an example, एक मैं example लेता हूँ, इधर देखो, एक बार मैं समझ लेना, इधर देखना, जैसे मान लो, एक बंदा है जिसका नाम है Mr. BB, एक बंदा है मेरा सब setup होगा चुट्टी वाला गा, अब एक बात समझना, मैंने क्या किया, एक MMT से package खरीदा, make my trip से, और make my trip से package खरीदा 25 लाक रुपे का, इतना बड़ा package खरीदा, OTPP खरीदा, मैंने बोला मैं world tour पे जाओंगा, 25 लाक का package खरीदा, अब हुआ क्या, इस 25 लाक के package में हमारा ऐसा arrangement है, मैंने उनको बोला, कि इस 25 लाक में से मुझे है न, 10 लाक रुपेज बाहर foreign currency भी चाहिए, मैं जब foreign जाओंगा, तो वहाँ मुझे खर्च करने के लिए भी तो पैसा चाहिए, मुझे वहाँ पे खर्च करने के लिए भी तो पैसा चाहिए, तो मेरे को करो, आप हमको 25 लाक दीजिए, हम आपको package में flight देंगे, तो इन्हों ने मुझे package में क्या-क्या दिया, एक तो flight दिया, एक इन्हों ने जो है, वहाँ accommodation बना के दिया, as well as वहाँ पे उन्हों ने मुझे कुछ पैसा भी दिया, कि आपको 10 लाक रुपेज वहाँ foreign में खर्च करने के लिए मिलेगा, अब एक बात बताओ, इसमें भी तो कुछ न कुछ मैं पैसा इंडिया के बाहर रेमिट कर रहा हूँ, तो इंडिया के बाहर रेमिट कर रहा हूँ, और MMT है, वो मानलो authorized dealer भी है, जो इंडिया के बाहर पैसा भेजता है, तो अब ये पूरे 25 लाक पे अगर TCS आ चुका है, जब पूरे 25 लाक पे already TCS आ चुका है, means up to आपका, पहले क्या था, 5% rate थी, अब क्या है, 7 लेक तक 5%, 7 लेक के उपर वाले पे 20%, तो अगर इस पूरे पे TCS आ चुका है, अंडर OTPP, तो क्या वो LRS स्किम में इंडिया के बाहर रेमिटेंस करते हैं, उ इस वाले clause में वापस TCS आएगा, कि answer is no, तो अगर OTPP वाले में TCS आ चुका है, overseas tour package program जब book कर रहे हो, package book कर रहे हो, तब उसमें TCS आ चुका है, तो उस amount पे वापस ऐसा नहीं माना जाएगा, LRS से आप इंडिया के बाहर बेज रहे हो, तो उसमें भी TCS आएगा, उस clause में, अगर seller TCS already collect कर चुका है, तो authorized dealer है, वो TCS collect नहीं करेगा, करके, चलिए, CBTT ने कुछ clarification दिया है, इस बार, clarification क्या बोलता है, देखो, payment through overseas credit card not counted in the LRS, एक बात समझना, यह इन्होंने अभी तक clarification यह दिया है, कि मेरे पास मैं ऐसा credit card है, जो international credit card है, मेरे पास एक international credit card है, अब एक बताओ, जब international credit card से मैं इंडिया के बाहर घूमने जाता हूँ, तो मैं उससे swipe करता हूँ, तो उससे swipe करूँगा, क्या उसमें भी TCS आएगा, अगर payment through overseas credit card, overseas credit card means आपका international credit card, आपके credit card के उपर लिखा होता है, international credit card, question ही आता है, अगर आप उससे, उससे अगर आप payment करोगे, तो क्या वहाँ TCS आएगा, क्या answer is no, वहाँ TCS नहीं है, यह clarification CBDT ने दिया है, payment through overseas credit card, not counted in LRS, no TCS applicable on the expenditure through international credit card, while being overseas, till further order, मैं उन्होंने बोला, आगे जाके हो सकता है, हम इसको भी cover करे LRS में, अभी तक वो cover नहीं है, तो आप international credit card से कुछ payment करते हो, तो उससे पर TCS नहीं उसके बाद क्या दे रखाए, threshold of 7 lakh for the LRS is combined threshold for applicability of TCS on the LRS, irrespective of the purpose of the remittance, like education, medical और अधर, अब एक बात बताओ, ऐसा भी तो हो सकता है, कि इस साल में मैंने क्या किया, इस साल में for an example, मैंने क्या किया, मैंने 9 lakh रुपेज का इंडिया के बाहर, educational purpose के लिए पैसा बेजा, और मा पैसा बेजा, घर खरीदने के लिए बेजा, तो question ही आता है, कि 7 lakh के उपर वाले पर TCS आता है, तो 7 lakh के उपर वाले पर TCS आता है, तो क्या सर 7 lakh इन दोनों के लिए मैं अलग अलग देखूंगा, क्या मैं 7 lakh इन दोनों के लिए अलग अलग देखूंगा, educational purpose के लिए 7 lakh is no, CPTT बोलती है, आपको combine करना पड़ेगा, इसका मतलब यहाँ 9 lakh हो गया, और यहाँ 8 lakh हो गया, तो 8 lakh और 9 lakh, तो कुल मिलाके आपका कितना हो गया, 8 lakh हो गया, home purpose बाला 9 lakh हो गया, यह total हो गया 17 lakh, 7 lakh तक TCS नहीं आएगा, 10 lakh पर TCS आएगा, अब आप यह 10 lakh कौन सा बाल हो गया तो भाई, मैं तो यह सोचोंगा न हमेशा, कि जो 7 lakh की limit exhaust किये, वो मैंने home वाले के सामने किये, क्योंकि वहाँ पे 20% का TCS है, home वाले के सामने किये, तो बेटा home वाले के सामने किये, तो home वाले मैं से 1 lakh बचा, इस 1 lakh पे 20% ले ले लेंगे, और इस 9 lakh पे फिर आपका 5% ले ठीक है, तो देखे, क्या दे रखा है, वापस से इस point को पढ़ेंगे, threshold of 7 lakh for LRS is combined threshold for applicability of TCS on the LRS, irrespective of the purpose of remittance, like education, medical, other, medical treatment में क्या क्या आएगा, तो medical treatment shall include the remittance for the purpose of ticket of the patient, जो ticket का खर्चा है, वो भी medical remittance में आएगा, his attendant, उसके साथ में जो जा रहा है, उसका भी खर्चा ticket का his medical expenses and other day-to-day expenses required for such purpose और education में भी यह आएगा, अगर educational purpose के लिए क्या-क्या include होगा, remittance for the purchase of the ticket, आपने ticket purchase किया उसका खर्चा, tuition and other fees to be paid to the educational institution, इंडिया के बाहर जो आप fees पे करोगे वो, as well as other day-to-day expenses required for undertaking such study, जो आपके day-to-day के खर्चे होते हैं, वो भी educational purpose में ही माना जाएगा और उस पे आपका TCS का rate 5% आएगा, ना कि 20%, क्योंकि educational और medical purpose के लिए TCS की rate 5% है, other के लिए आपके 20% है, next part, only overseas flight ticket is booked and only hotel ticket is booked is not covered in the OTPP, यह मैं आपको पहले ही बता चुका हूँ, कि सिरफ flight का ticket book किया है, या hotel का ticket book किया है, वो OTPP नहीं है, OTPP का मतलब package होना चाहिए, OTPP का यहाँ पे आएगा, otherwise नहीं आएगा, यहाँ पे मैंने कुछ examples बनाए है आपके लिए, तो चलिए अपने काम करते हैं, मैंने यहाँ पे बहुत सारे example बनाए है, total मैंने 8 example बनाए है, तो यह 8 example से चीजों को समझने ही कोशिश करते हैं, सबसे पहला example, Mr. BB, wants to transfer 10 lakh on the 15th September 2023, यह to the USA for buying the property through the AB Limited at authorized dealer under the LRS scheme of the RBI, अब एक बात बताओ, तो यहाँ पे TCS कैसे आएगा, तो सबसे पहले मैं 10 lakh transfer कर रहा था, तो 10 lakh पे आपका 7 lakh तक तो TCS नहीं आएगा, तो 7 lakh पे TCS नहीं आएगा, इसका मतलब यह पहले का date है, उसमें rate क्या थी, 5% थी, तो मैं बोलू, यहाँ पे सिरफ 3 lakh पे TCS आएगा, at the rate 5% की rate से, और बेटा, यहाँ पे जो दूसरा वाला 12 lakh बेजा, इस पे पूरे पे TCS आएगा, 12 lakh पे आपका 20% की rate से TCS आएगा, क्योंकि वो 7 lakh की limit exhaust हो गई है, 7 lakh की limit है, वो आपकी exhaust हो गई है, 7 lakh की limit है, वो आपकी exhaust हो गई है, LRS का मतलब होत पताया था, यहाँ पे RBI का notification लिगा लगए, ठीक है, तो देखो, मैंने क्या बोला, यहाँ पे 10 lakh जो रुपेज है, उसमें से 7 lakh पे TCS नहीं आएगा, 3 lakh पे आएगा, वो 5% की rate से, क्योंकि पहले rate 5% थी, अब आपकी rate 20% हो गई है, तो आपका 12 lakh जो होगा, उस पे 20% की rate से 5 lakh transfer करना चाता हूँ, तो TCS आएगा ही नहीं, क्योंकि TCS तभी आता है, जब जो person remit कर रहा है, वो पूरे साल में मिला के 7 lakh से ज़्यादा remit कर रहा है, तीसरा example, Suppose in question 1, BB wants to transfer for the purpose of the educational और medical treatment, मैं ऐसा नहीं बोल रहा हूँ, मैं ऐसा नहीं बोल रहा हूँ, educational लोन लिया है, मैं यह बोल रहा हूँ, educational purpose या medical treatment के लिए है, तो उस particular case में क्या होगा, आपकी rate 5% ही रहेगी, तो पहले वाला जो 10 lakh है, उसमें से 7 lakh पे TCS नहीं आएगा, 3 lakh पे आए से आएगा, that is the 60,000, 5% की rate से आएगा, at the rate 60,000 चलिया, उसके बाद question number 4, suppose in question 1, BB wants to transfer for the purpose of education, and this amount is out of the educational loan taken from the HDFC bank, बेटा HDFC bank, IDFC bank से, IDFC first bank से हमने educational loan निकाला और वो वाला पैसा है, तो educational loan वाला पैसा है, तो rate है वो 5% या 20% जो थी, उसकी जगह 0.5% हो जाएगी, तो पहले वाले 3 lakh पे आपका 0.5% सिरफ 1500 रुपया, और दूसरे वाले 12 lakh पे 0.5% है, वो आपका 6,000 रुपेज आएगा, तो यहाँ पे जो रेट है, वो रेट यहाँ पे जो है, वो आप जो है, वो 0.5% हो जाएगी, आगे क्या दे रखा है, suppose in question 1, Mr. BB remitted 10 lakh through the AB dealer, AB limited dealer, and 12 lakh through the JJ limited dealer, अगर मालो मैंने 2 अलग-लग dealer से भेजा पैसा, तो क्या होगा, अब एक बात बताओ, पहले इसको लेके clarification नहीं था, तो लोग क्या कर रहे थे, कि हर जगे 7-7 lakh रुपेज अलग-लग लोगों से भेजते थे, जैसे ICI से bank से 7 lakh भेज दिया, कोई TCS नहीं, फिर kotak से 7 lakh भेजा, फिर मालो corporation bank से 7 lakh भेजा, SBI से 7 lakh भेजा, HDFC से 7 lakh भेजा, और कोई dealer है उससे 7 lakh 7 lakh भेजा, तो भाईया, आप सब से 7 lakh 7 lakh भेजते थे, कोई TCS आता नहीं था, इस बार CPDT ने clarification दिया है, कि भाईया, ये limit है न, वो aggregate देखी जाएगी, मिस आपने मालो HDFC से 7 lakh भेज दिया, तो फिर अगर आप kotak से 7 lakh भेज रहे हो, तो kotak वालों को आपको TCS collect करना पड़ेगा, लेकिन आपका question ये रहेगा, कोटक वालों को कैसे पता चलेगा, आपका question जो है, ये रहेगा, कि kotak वालों को कैसे पता चलेगा, कि हमने ICIC के थुरू 7 lakh भेज चुके है इंडिया के बार ये कैसे पता चलेगा, तो इसके लिए इन्होंने बोला है, कि RBI इसको लेके एक system develop कर रहा है, अभी तक हुआ नहीं है, बट at present आपको क्या करना पड़ेगा, एक declaration देनी पड़ेगी, at present आपकी declaration पर भरुसा किया चाहेगा, आप एक declaration दोगे, उस declaration में आरेस रेमिटेंस नहीं किया, तो उस particular case में आपको 7 lakh का exemption रहेगा, उसके उपर वाले पर TCS आएगा, लेकिन अगर मानलो आप ये declaration नहीं देते हो, तो पूरे पर TCS आजाएगा, अब एक बात समझना, आपने ये declaration गलत दी तो क्या होगा, उसका कुछ भी अभी तक clarification नहीं ह अब ही क्या होगा न, आपको declaration देनी पड़ेगी, आप declaration में लिखोगे कि इस साल हमने और कहीं किसी और dealer से भेजा है, पैसा या नहीं, अगर किसी और dealer से भेजा है, तो भाईया वो 7 lakh का अगर limit exhaust हो गया है, तो यहां से जब भेजोगे तो पूरे पर आपका TCS आएगा, तो आपको self declaration देनी पड़ेगी, ऐसा इनोंने clarification में, इस बार CBDT ने बोला है, तो देखिए, क्या दे रखा है, as per CBDT clarification, limit of 7 lakh is applicable on total LRS remittance made by any person in a previous year, in this case, TCS applicable as per the answer given in the point number 1, जैसा point number 1 में था, वैसा ही आपका TCS से वो आएगा, मिस पहले 10 में से 3 lakh पे आएगा, और बाकी 12 पे पूरा आजाएगा, in this case, JJ Limited will take a self declaration from the BB Limited, भई AB Limited के साथ आप जो पहले वाले के साथ भेजोगे तो पहले वाले ने exemption देदेगा, 7 lakh का उपर वाले पे, अब दूसरा वाला है, वो आपसे self declaration लेगा, about his earlier remittance through the AB Limited, पहले आपने किसी के तुरू भेजा है या नहीं, और वहाँ कितना TCS आएगा, उसका self declaration दिया जाएगा, और वो self declaration वो consider करेंगे, आगे क्या दे रखा है, देखिए, Mr. Devam purchased a Singapore tour package from the Thomas Cook on the 16th June 2023, तो 16 June को Thomas Cook से हमने एक package खरीदा देवम ने, तो देवम ने, अगर मानलो Thomas Cook से एक package खरीदा था, यह OTPP है, यहाँ पे 7 lakh का कोई limit नहीं है, यहाँ पे क TCS rate था, कितने का भी package, अब कैसा है ना, 7 lakh तक के package पे आपका 5%, 7 lakh के उपर वाले पे आपका 20%, तो यह तो पहले वाला है, October से पहले वाला, तो 1st October से पहले वाला है, तो 7, जो आपका 250 है, 250 पे 5% की rate से TCS आ जाएगा, इन अबोब example, अगर देवम ने TDS काट लिया, तो यहा point, this is interesting, SS purchase, यहाँ पे SS है, Mr. SS purchase, Highland Tour package from the MMT, for 15 lakh का package खरीदा अभी तो, 15 lakh का package खरीदा तो बड़ा सिंपल है, 7 lakh तक आपको 5%, 7 lakh के उपर वाले पे 20%, तो आपका क्या होगा, कि यहाँ 15 lakh में, तो 7 lakh तक का जो package का value है, उस पे 5% की rate से TCS आएगा, और 7 lakh के उपर वाले पे आप 20% की rate से TCS आएगा, ठीक है, यहाँ पे यह आपका TCS आएगा, अब एक बास समझना, Sir इसमें कौन-कौन से remittance cover होते हैं, देखो यार, अमारे income tax में सिरफ LRS लिखा हुआ है, कार देख, अंडर liberalized remittance scheme, अगर आप कोई भी पैसा भेज़ते हो, इसमें cover होगा, अब आप ब देख सकते हैं, कौन-कौन सी चीजे इसमें cover होती है, कौन-कौन सी चीजे है, वो इसमें cover होती है, इसमें से आप कौन-कौन सी चीजे है, वो prohibited है, कौन-कौन सी चीजे है, वो सही है, कौन-कौन सी चीजे आप कर सकते हो, यह आपको दे रखा है, यहाँ पे, यह आपको दे maintenance के लिए आप पैसा भेजते है, study के लिए, तो यहां कौन-कौन सी चीजों में आप पैसा भेज सकते है, इसकी पूरी list दे रखी है, अब LRS के बारे में, देखो, यहां पे इतने सारे question दे रखे है, question दे रखे है, question दे रखे है, चब्विस, चब्विस question है, वो आप पढ़ लीजिए घर पे जाके, यह RBI की website पर दे रखा है, मेरे income tax में सिर्फ इतना दे रखा है, कि LRS में आप इंडिया के बाहर पैसा भेजते है, आपका TCS आएगा, LRS में अब आप दर्शन बोलेगा, सर, commission पर आएगा, नहीं है, देख, वो LRS अगर है, वो LRS रेमिटेंस है, liberalized रेमिटेंस स्किम में अगर आता है, तो भाईया TCS आएगा, नहीं आता तो TCS नहीं आएगा, बाकी मैं नहीं बता सकता, अगर मुझे अलग अलग पनारा चीज़े पूछ लोगे, इसमें आएगा या नहीं आएगा, मुझे नहीं पता, आप इसमें देख लीजिए, अगर वह LRS में фول करता है, क्योंकि मेरा law जो है, income tax act, वो income tax act, यहाँ पे जो word use करता है, that is the LRS, income tax act जो word use करता है, क्योंकि मैं अगर आपको income tax law पे लेके जاؤो, तो income tax law जो मेरा word यूज़ करता है वो word यूज़ यहां पे जो कर रहा है 206C पे जाता हूँ law और मैं आपको बता दो हमारे यहां पे law ने word क्या यूज़ किया है हमारे law में जो word यूज़ हुआ है that is 206C 1G दखिए 1G में हमारे यहां तो simple सा word यूज़ होता है every person कोई भी person being the authorized dealer है who receive an amount for the remittance from the buyer for being person remitting such amount under the liberalized remittance scheme of the RBI under the liberalized remittance scheme of the RBI मेरे इसमें इतना सा दे रखा है तो अब आप मुझे यह बोलोगे कि sir मैंने उसको commission दिया वो इसमें आएगा नहीं आएगा यह चीज मैंने दी आएगा नहीं आएगा I don't know गर ठीक है I don't know आप एक बार आप LRS का पूरा scheme देख लीजिए आपको यह पता होना चाहिए क्योंकि आप अगर मुझे कुछ चीजे पूछोगे sir यह आएगा या नहीं आएगा commission आएगा या यह किया तो आएगा या नहीं आएगा I don't know आप चाहिए LRS पढ़िए और अगर वो LRS में fit होता है तो फिर यह section में आएगा मेरे examiner जो आपको question पूचेंगे हमारे जो examiner जो है वो आपको question पूचेंगे वो सिरफ यह पूचेंगे कि LRS में इंडिया के बाहर इतना पैसा भीजा वो लिखके देंगे कि this is covered in the LRS liberalized remittance scheme done चलिए धाई लाग से ज़्यादा पैसा भेजी नहीं सकते आप उसके भी फिर कुछ exception रहते हैं विनु भाई जैशिल भाई जैशिल भाई को point number seven समझ में नहीं आए seven में क्या था कौनसा point number seven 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 में यह है कि अगर मालो TCS cut गया है तो फिर इसमें TCS नहीं आएगा जैसे मैंने बोला ना all India rank आपकी आई और rank में क्या हुआ rank आने से मैंने एक package book कराया और जब package book कराया तो उस package में हमने TDS काट लिया कौनसी section में 194 24C में तो फिर यहां पर TCS नहीं आएगा TDS cut गया तो TCS नहीं आएगा चलिए अब आप break ली जाएगा